जिसके सामने बच्चे का मुंह खुल जाए, जिसके सामने बच्चा अखर होकर के बात कर सके, वो माँ है। वो माँ पिताजी से लड़ जाती हैं। मैंने अपनी आंखों से देखा है कि कभी बहुत तेज धूप होती है तो माँ क्या करती है कि अपना पल्लू बच्चे के ऊपर रख देती है कि बच्चे को धूप कम लगेगी। माँ धूप में बच्चे को बाहर नहीं ले जाना चाहती। अरे नाम कीर्तन करो तुम सुधर जाओगे, पाकर हरि प्रेम निश्चित ही तर जाओगे। नाम की महिमा बड़ी अद्भुत है। Hello students, welcome to restart. मैं हूं shubham gupta और आज हम साथ मिलकर समझने जा रहे हैं क्लास 10th Hindi course से कृतिका का पहला पाठ, काफी उत्तम पाठ, mata ka anchal, जिसके लेखक है हमारे शिव पूजन सहाय जी। देखिए, ये जो चैप्टर है ये हम लाइन बाय लाइन एनसीईआरटी से ही पढ़ेंगे। पीपीटी में मैंने टेक्स्ट बुक की ही लाइनें डाली है, क्योंकि इस चैप्टर का असल मज़ा और आनंद तभी है जब आप इसको लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे। ये चैप्टर एकदम से आपको भारत के पुराने गांव में ले जाएगा कि गांव का जीवन कैसे होता था। इस चैप्टर को इस तरीके से लिखा गया है कि कोई कितना ही ठेठ से ठेठ, यानी कि कोई एकदम कम पढ़ा लिखा व्यक्ति भी हो, पर उसके बाद भी वो इस पाठ को समझ पाएगा, क्योंकि ये उसकी और हमारी, ये हम सबकी कहानी है। ये भारत के ग्रामीण बचपन की, ये गांव की कहानी है, जो ज़्यादातर लोग जहां रहे हैं, आपके मम्मी पापा जहां रहे हैं, जो खेल उन्होंने गांव में खेले होंगे, जो जीवन उन्होंने जिया होगा, ये ज़मीन से जुड़ा हुआ पाठ है। इसमें कोई हवा हवाई बातें नहीं की गई है कि लॉयर बन गए, डॉक्टर बन गए, फिर कोट पहन करके जाते थे ऑफिस में और फिर गाड़ी में आते। इसमें ज़मीनी हकीकत और भारत का जो ग्रामीण जीवन है उसका दृश्य है। अगर आप पाठ प्रवेश कभी ध्यान से देंगे तो देखेंगे तो उसमें वो एक बात ये भी बताते हैं कि ये पाठ ना एक तरीके से स्मरण शिल्प में लिखा गया हिंदी का पहला उपन्यास माना जाता है। स्मरण शिल्प यानी कि आप समझिए कि इस पाठ में ना ऑथर ने, जो शिवपूजन सहाय जी है, अपने अतीत को, अपनी लाइफ को याद किया है। तो इस तरीके से जिसमें कोई व्यक्ति अपने अतीत को याद कर रहा है, इस तरीके से लिखा गया हिंदी का ये पहला उपन्यास माना जाता है। ठीक है, और शिवपूजन सहाय जी का ये पाठ है। इस पाठ का टाइटल और इस छवि की विशेष महिमा है। जब हम कहते हैं mata ka anchal, तो आप यहाँ पे समझिए कि जब आप ये पाठ पढ़ेंगे तो ये पाठ एक प्रेम के विषय में है, ये पाठ ममता के विषय में है। आप इस चीज को ठीक से समझिए कि बच्चा परिवार के हर जनों से प्यार करता है, परिवार के हर जन बच्चे से प्रेम करते हैं, पर निश्चल प्रेम इस संसार में कोई नहीं है। गुरुदेव कहते हैं कि माँ जैसा प्रेम कोई नहीं कर सकता। हाँ, मतलब भगवान ही है क्योंकि वो तो स्वयं मतलब माँ बने हुए हैं, पर अन्यथा माँ के जैसा कोई प्रेम, बच्चा चाहे कितना ही बड़ा क्यों ना हो जाए, तो तुमने खाना खाया, देखो हम तुम्हें ये देंगी, तुम वहां जाना, ऐसे करना, और ये मतलब बच्चा बड़ा भी हो जाए तो भी माँ के लिए बच्चा बच्चा ही रहता है, क्योंकि बच्चा माँ से अलग नहीं है। बच्चे ने माँ ने बच्चे को अपने गर्भ में पाला है, बच्चा माँ के ही भीतर से प्रकट हुआ है, तो माँ के लिए वो उन्हीं का एक हिस्सा है। ये पाठ इस बारे में है। बच्चा पिता के अंग लग गया था बचपन में ही, लेखक अपने बारे में बताएंगे। हम पिताजी के अंग लग गए थे, पिताजी के साथ अधिकतर समय व्यतीत किया, किंतु उसके बाद भी जब परम संकट का समय आया तो उसे माता के आंचल में ही शरण मिली। जब जयंत हमारी माँ जानकी के पांव में चोट करके चला गया था तो भी माँ ने रघुनाथ जी से कहा नहीं, क्योंकि माँ तो जगदम्बा है, माँ जगत जननी है और जयंत भी उनका पुत्र है। तो उन्होंने कहा कि नहीं, पुत्र की मतलब ये हरकत बताऊंगी तो पिता नाराज होकर के तुरंत दंड। वो अलग बात है कि राम जी को पता चल गया और उन्होंने एक ब्रह्मास्त्र चला ही दिया और अंत में जयंत की एक आंख, क्योंकि ब्रह्मास्त्र निष्फल नहीं हो सकता। तो माँ की महिमा ऐसी है, माँ ने जिनका संहार किया उनका भी कल्याण कर दिया। आप जैसे अगर माँ वैष्णो देवी की यात्रा कभी करेंगे तो माँ वैष्णो देवी के दर्शन करने के पश्चात आपको भैरव बाबा के दर्शन करने पड़ते हैं। जब तक आप भैरव बाबा के दर्शन नहीं करेंगे आपके दर्शन पूर्ण नहीं माने जाएंगे। जिनका माँ ने वध भी किया उनका भी कल्याण किया। जब जब मारा तब तब तारा। देखो, इस संसार की सृजनहार वो माँ ही है। मैं हूं, चाहे आप हो, चाहे कोई कितना ही बड़ा संत महात्मा महापुरुष, अरे जब भगवान भी प्रकट हुए तो शिशु लीला की कि नहीं, है ना? माँ ने भगवान का पालन पोषण किया या नहीं, माँ से दुलार लिया कि नहीं, भगवान को भी माँ बनानी पड़ी। तो इस और संसार का कोई कितना ही बड़ा महापुरुष क्यों ना हो, सबकी सृजनहार माँ ही है, इसलिए सबकी पालनहार भी माँ है। और जो जैसे जो क्रिएटर है वही डिस्ट्रॉय भी कर सकता है, क्योंकि सृजनहार माँ है तो संहार करता भी माँ ही है। किंतु आपको एक गूढ़ बात बताऊं, माँ संहार नहीं करती। अगर मैं आपको पुनः रामायण का उदाहरण दूं तो जब तक किशोरी जी साथ में थी तब तक प्रभु नहीं मारते हैं राक्षसों को, इतना नहीं मारते हैं। और जब माँ चली जाती है उसके बाद रावण को भी माँ के सामने नहीं मारा। माँ परम सती है, माँ एक बार दृष्टि से देख लेंगी रावण वहीं भस्म हो जाएगा, किंतु नहीं, जो राक्षस है ना, जो राक्षसियां माँ को सताती हैं अशोक वाटिका में, माँ उनका भी अमंगल नहीं हो सकती। जो निंदक है उनका भी कल्याण करना, ये माँ का स्वभाव है। माँ चाहे पगली भी क्यों ना हो, किंतु वो अपने बच्चे से प्रेम करती है। देखिए, जब आपकी जीभ आपके दांत से कभी कट जाए, कभी कभी होता है जब जीभ दांत से कट जाती है तो हम गुस्से में दांत को फोड़ते थोड़ी हैं, अरे हमें पता है कि ये दांत भी हमारा है, ये जीभ भी हमारा है। बच्चा माँ के ही अंश से प्रकट हुआ है तो वो माँ से अलग नहीं है। माँ बच्चे को अपना एक अंश ही मानती है, इसलिए माँ कभी बच्चे से, जिस प्रकार जीभ अगर दांत जीभ को काट दे तो हम दांतों से कभी रुष्ट नहीं होते, उसी प्रकार बच्चा कोई उपद्रव भी कर दे तो भी कुपुत्रो जायते क्वचिदपि कुमाता न भवति। पूत कपूत सुना है किंतु माता नहीं कुमाता। पूत कपूत हो सकता है, पिता हो सकता है कि बच्चे को निकाल दे, संपत्ति ना दे, दूसरा विवाह कर ले, अनेकों घटनाएं समाज में होती है, किंतु एक माँ ही ऐसी है जो परिवार को संजो करके, जो बच्चे को संभाल करके चलती है। इसलिए बड़े सौभाग्यशाली वो है जिनकी माँ होती है। इस पाठ के रहस्य को समझिए। और ममता जो है ये काफी बढ़कर के है। वैसे तो ममता सिर्फ माँ में है जरूरी नहीं है, माँ में तो ममता की पराकाष्ठा है, आप में और मुझ में, पुरुषों में भी ममता हो सकती है। अगर आप प्रेम से एक पौधे का बीज ला करके उसे उगाएंगे तो आपके अंदर भी ममता का प्रादुर्भाव, आपके अंदर भी ममता आ जाएगी। ममता किसी के भी अंदर आ सकती है। देखो, संसार का कोई महान दानी हो, जैसे बहुत बड़े बड़े महान दानी हुए हैं, महाराजा हरीशचंद्र जी, श्री राधे कर्ण, है ना, बहुत बड़े बड़े महादानी हुए हैं, दानी हुए हैं, किंतु दान में प्रेम नहीं दिया जा सकता। ममता प्रेम की पराकाष्ठा है। माँ का जो प्रेम है संतान से, वो निश्चल प्रेम है। देखो, इस संसार में आप इस बात को शायद जब थोड़े और बड़े होगे तब आप समझ पाओगे, इस संसार में माँ के अलावा जो भी आपसे प्रेम करता है वो अपने निजी स्वार्थ के लिए प्रेम करता है, आपके शरीर के लिए प्रेम करता है, आपके पैसे के लिए, या कोई रिलेशन है, पर निश्चल प्रेम वो केवल माँ ही कर सकती है, वो किसी और के बस का हो ही नहीं सकता। मत संपात की नास्ती, है ना, कि मेरे समान मान लो कि कोई पापी इस संसार में नहीं है, फिर भी पापा अग्नि तो तमसानी, फिर भी आप जैसा पापों को पाप हरिणी पाप नाशिनी कोई नहीं है, ऐसा जानकर जो उचित लगे आप वही करिए माँ। ये माँ की महिमा है। देखो, ये माँ और बाप, एक सज्जन ने कहा माँ और बाप में क्या अंतर है, हम तो जेंडर इक्वालिटी के समय में रहते हैं। देखिए, शब्द ही अंतर बताते हैं। जब आप कहते हो माँ तो मुंह खुल जाता है, कहते हो बाप, बाप, मुंह बंद हो जाता है। जिसके सामने बच्चे का मुंह खुल जाए, जिसके सामने बच्चा अखर होकर के बात कर सके, वो माँ है। वो माँ पिताजी से लड़ जाती हैं, जैसे जो किशोरी जी की भक्ति करते हैं, है ना, जब हमारे प्रभु कभी कभी रुष्ट होते हैं कि ये दुष्ट दंड दिए बिना ये सुधरेगा नहीं, तो हमारी माँ जगत जननी, हमारी माँ हमारे लिए पिताजी से, तीनों लोगों के स्वामी से लड़ जाती हैं कि नहीं नहीं, हमारे कोई 10-20 लड़का थोड़ी है, क्या तुम इनको डांटते हो। और बच्चा माँ के पास जाकर के पिताजी को अंगूठा दिखा देता है। <laughs> किंतु पिताजी कहते हैं अच्छा चलो ठीक है। ये माँ की महिमा है। जिसने माँ की शरण ले ली उसका कल्याण तो निश्चित ही है, उसका कल्याण तो निश्चित ही है।
mata ka aanchal ये पाठ इसी प्रकार है। चलिए पाठ को लाइन बाय लाइन हम पढ़ेंगे। शिवपूजन सहाय जी इस पाठ के लेखक है। इस पाठ में लेखक के तीन नाम आपको बताए गए हैं। एक तो पहले ही बता दिया गया शिवपूजन सहाय जी, दो और नाम वो बताएंगे, एक्चुअली एक और नाम बताएंगे जो होगा तारकेश्वर नाथ। और घर में जैसे घर का एक नाम होता है और एक तो बाहर का लोक जगत का एक नाम है, प्लस इनको एक और नाम प्यार से दे दिया जाता है आगे चल के, भोलानाथ, क्योंकि ये बचपन में बहुत ज्यादा क्यूट होते हैं। चलिए देखते हैं। जहां लड़कों का संग तहां बाजे मृदंग, जहां बुढ़ों का संग तहां खर्चे का तंग। जहां छोटे छोटे लड़के होते हैं, बच्चे होते हैं, मैं इस फोटो के ऊपर भी आऊंगा, तहां बाजे मृदंग। मृदंग एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, एक वाद्य यंत्र है, इसको ऐसा कहते हैं, बजाने वाला एक पात्र है, आप ऐसा भी लिख सकते हैं। तो जहां बच्चों का संग है वहां पे हुड़दंग मची रहती है, या वहां पे मृदंग यानी कि मतलब वहां पे एकदम हो हल्ला हमेशा मचा रहता है। पर यहाँ पे बुढ़ों का मतलब जैसे बड़ों के बारे में बात की जा रही है, सिर्फ 70-80 साल के नहीं, वो तो हैं, पर उसके बाद भी जब व्यक्ति बड़ा हो जाता है, खर्चे का तंग, तो ना वो मतलब परेशान रहता है हमेशा, कभी खर्चे से, कभी पारिवारिक समस्या से। जब बचपना वो समय होता है, इस लोकाक्ति से शिवपूजन सहाय जी, तारकेश्वर नाथ जी ये कहने का प्रयास कर रहे हैं कि जहां बच्चों का संग तहां बाजे मृद, जहां लड़कों का संग, जहां छोटे बालक होते हैं वहां हमेशा खुशहाली रहती है। कोई दूर से भी बच्चों को खेलते हुए देखता है तो उसके चेहरे पे मुस्कान आ जाती है। जो बच्चे होते हैं वो निश्चल होते हैं, उनमें कोई स्वार्थ नहीं होता, उनको लाइफ की कोई टेंशन भी नहीं होती। जहां बच्चे होते हैं वहां प्रसन्नता होती है, खुशी होती है। और जहां जैसे ही व्यक्ति बड़ा हो जाता है, आयु को प्राप्त होता है, वो जीवन की परेशानियों में फंस जाता है, क्योंकि उसकी अपेक्षाएं बढ़ जाती हैं। बच्चे की क्या अपेक्षा है कि घर जाऊं, माँ अच्छा सा खाना दे दे और तुरंत कपड़ा पहन के मैं जाऊं नीचे खेलूं। उसकी कोई अपेक्षा नहीं है कि मुझे धन मिले, वैभव मिले, मार्क्स आए, ये तो बाद में बढ़ जाती हैं चीज़ें। हम इस चैप्टर को लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे क्योंकि यही इसका सही तरीका है। जब मैं इस छवि के बारे में बात करूं बच्चों, तो मैंने ये इसलिए पीपीटी में डलवाई थी कि ये माँ की छवि है। मैंने अपनी आंखों से देखा है कि कभी बहुत तेज धूप होती है तो माँ क्या करती है कि अपना पल्लू बच्चे के ऊपर रख देती है कि बच्चे को धूप कम लगेगी। माँ धूप में बच्चे को बाहर नहीं ले जाना चाहती, पर माँ को पता है कि बाहर जाना जरूरी है, मेरा बालक छोटा है, घर में और कोई नहीं है, अगर बच्चे को नहीं लेके जाऊंगी तो कौन ख्याल रखेगा। तो मजबूरी में अपने कलेजे पे पत्थर रख के माँ बालक को बाहर लेके जाती है। पर माँ के पास जो भी है, माँ इतनी अमीर नहीं है कि मतलब गाड़ी में लेके जाएंगी एसी चला करके, पर माँ के पास जो है माँ उसी से बच्चे को अपने सर पे धूप लगे चलेगा, किंतु संतान के ऊपर धूप नहीं लगनी चाहिए। ये महिमा है, माँ की महिमा का बखान तो प्रभु भी स्वयं नहीं कर सकते, हमारी क्या हैसियत है। चींटी कभी ये नहीं देख सकती कि समुद्र कितना गहरा है। मैं आपको नहीं बता सकता कि माँ की महिमा क्या होती है। अभी ऐसे भी नवरात्र का समय चल रहा है, आप स्वयं देखिए, आप स्वयं समझिए, ये हृदय की बात है, ये हृदय की बात है।
खैर आगे बढ़ते हैं। हमारे पिता तड़के उठकर निबट नहाकर पूजा करने बैठ जाते थे। हम बचपन से ही उनके अंग लग गए थे। माता से केवल दूध पीने तक का नाता था। लेखक कहते हैं कि मैं जब छोटा था तो बचपन से ही जो है, देखिए जो आपको जो स्टोरी दी गई है ना, ये पूरी स्टोरी नहीं है एक्चुअली, ये एक बहुत बड़ी स्टोरी है, उसका एक छोटा सा हिस्सा आपको दिया गया है यहाँ पे। तो उसका स्टार्टिंग का हिस्सा आपको दिया गया है कि लेखक जब छोटे थे तो फिर वो ना ज़्यादातर समय पिताजी के साथ, गांव में क्या होता है, एक आंगन होता है गांव में, जैसे मर्द अक्सर घर के बाहर रहते हैं, आज भी अगर आप पुराने गांव में जाएंगे तो घर के अंदर मर्द क्या करेंगे, तो फ्लैट का कल्चर है, मर्द घर के बाहर रहते हैं, जैसे आंगन यानी कि घर के आगे जो स्पेस होती है वहां पे, या घर के बगल में ही एक दूसरा बिल्डिंग जैसा बना दिया जाता है, बंगला वगैरह जो भी है, तो मर्द घर के बाहर, घर के आंगन में, घर के बाहर ही सोते हैं, घर के अंदर औरतें सोती हैं, ठीक है। तो जैसे पिताजी बाहर चौखट पे, उसको आंगन कहिए, चौखट कहिए, आगे जो स्पेस है उसको वो वरांडा जो भी कहते हैं लोग भी कहते हैं कई बार, खैर बालकनी नहीं, बालकनी तो घर के अंदर होती है, बालकनी की बात नहीं हो रही, घर के आगे जो स्पेस है, आंगन है, द्वार है, जो भी आपका हो उसको चौखट है। तो पिताजी तड़के उठकर निबट नहाकर पूजा करने बैठ जाते थे। इस पाठ में आपको सादगी जीवन की देखने के लिए मिलेगी कि जीवन की सच्ची सादगी यही है कि प्रभु भगवान पर विश्वास रखे, अपना कर्तव्य कर्म करे और सादगी से साधारण जीवन जिए, धर्म से जीवन जिए। देखो चार ही पदार्थ, जैसे जब भरत जी चार ही पदार्थ भरी भंडारा, धर्म अर्थ काम मोक्ष। व्यक्ति को चार चीजें, चार पुरुषार्थ जीवन के बताए गए हैं, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। पहले नंबर पे धर्म को रखा गया है। धर्म से जो अर्थ, अर्थ यानी कि पैसा, काम यानी कि जो आपकी कामनाएं हैं, मुझे ये मिल जाए वो मिल जाए, और मोक्ष यानी कि जीवन मरण के चक्र से मुक्ति हो जाना, नहीं तो फिर पता नहीं सुअर बनोगे, बिल्ली बनोगे, बड़ा कष्ट है, बड़ा कष्ट है। तो धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, मनुष्य मानव जीवन के जो चार पुरुषार्थ है उसमें सबसे पहले धर्म को रखा गया है। धर्म से जो अर्थ कमाओगे, अधर्म का पैसा कमाओगे और ये सोचोगे कि उसका दशांश में, उसका 10% में दान कर दूंगा, नहीं, तुम तो नरक जाओगे, वो भी नरक जाएंगे जिनको दान दिया। ये साधु महात्माओं से सुनी हुई बात मैं आपको बता रहा हूं। साधु जो भजन करते हैं वो किसी से अपने पांव यूं ही नहीं, जो अच्छे साधु हैं वो किसी से, हाँ मतलब कभी कभी ठीक है, बट किसी से ऐसे वो पब्लिकली कभी भी अपने पांव नहीं छुआते और किसी का भोजन नहीं पाते। पांव किसी ने छू लिया ठीक है, पर कभी किसी का अन्न नहीं पाते, बड़ा सोच समझ करके पाते हैं, नहीं तो स्वयं खुद का भोजन बनाते हैं। क्यों? क्योंकि अधर्म का पैसा साधुओं की भी भजन में अवरोध पैदा करेगा, तुम तो नरक जाओगे, उनको भी अपने साथ खींचोगे। तो समझो, अधर्म से कमाया हुआ पैसा कभी सुख ही नहीं प्रदान कर सकता, वो क्लेश उत्पन्न करेगा, दुख उत्पन्न करेगा। घूस देना, घूस लेना, बेमानी करना, ये आजकल के बच्चे कम समझते हैं, इसलिए मुझे बात तुम्हें, देखो मैं तुम्हारा भला चाहता हूं, मैं ये पाठ पढ़ा के जा सकता हूं, मुझे भी घर जाना है, अभी रात का समय है, नवरात्रि है, मेरा भी मन कर रहा है खेलने का गरबा, पर मैं अपने जीवन से, देखो यार जीवन बहुत छोटा है, मैं नहीं चाहता कि मैं अपने जीवन की गूढ़ बात तुम्हें ना बताऊं, तो एक गूढ़ बात बता रहा हूं। ये पाप कर्म कभी किसी को बख्शता नहीं है, अनुभव की हुई बात बता रहा हूं, पढ़ी हुई बात नहीं। पाप कर्म कभी किसी को बख्शता नहीं है, इसलिए पापाचरण मत करो, ब्रह्मचर्य से रहो, अच्छे से जीवन व्यतीत करो। गंदी हरकतें, कभी भी गलत संग, कभी भी गलत बातें करना, इन सब से बचो। अपने आप हो जाती हैं, भगवान का नाम लो, क्षमा मांगो, आगे बढ़ जाओ, वो अपने आप बल प्रदान करेंगे। वरना जीवन बड़ा भयावह है, बड़ा भयावह है। आप इस चीज को ठीक से समझिए। धर्म से चलोगे तो जय जयकार होगी, इस लोक में भी और परलोक में भी। इसलिए धर्म को पकड़ करके चलो, धर्म को पकड़ करके चलो, वही सुखी होगा। माना कि धर्म पर चलता हुआ व्यक्ति शुरू में परेशान आपको दिखाई दे सकता है, क्योंकि समाज उसका विरोध करेगा, किंतु अंत में विजय उसी की होगी, विजय उसी की होगी। धर्म पे चलने का मैं ये नहीं कह रहा कि आप जीवन भर सत्य बोलो। अरे धर्म पे चलने का ये मतलब थोड़ी है कि एकदम एक्सट्रीम हो जाओ, भीष्म प्रतिज्ञा कर लो। अरे नहीं, अच्छा काम करो यार, कभी कभी हंसी मजाक करना पड़ता है, थोड़ा मोड़ा आपको कभी झूठ बोलना पड़ा, मैं समझ सकता हूं, पर कभी जानबूझ करके किसी का बड़ा अहित करना, किसी के दुख में सुखी होना, फिर कुछ नहीं होगा। कोई भजन कर लो, कोई पूजा पाठ कर लो, कोई नहीं है। दुखिया को कभी नहीं सताना चाहिए। क्यों? दुखिया को सताओगे तो दुखिया देगा रोए, और जब दुखिया के मुखिया सुने तो क्या तेरी गति होए। जब दुखिया के मुखिया सुन लेंगे तो वो उचित नहीं होता। मैं आपसे उम्मीद नहीं करता कि आप जीवन भर मतलब अब एकदम वैसे रहो साधु संत महात्मा की तरह। आप बचपन में हो, खेलो कूदो सब करो, किंतु धर्म को मत छोड़ो, धर्म को मत छोड़ो। गंदे आचरण मत करो, गंदी बातें मत करो, गंदे संस्कार मत बनाओ, और कभी धोखाधड़ी मत करो, किसी को छलो मत, किसी को गिरा करके, किसी को ठग करके आनंदित मत हो, क्योंकि तुम जिसे छल रहे हो, जिसे ठग रहे हो, जब जीवन का अंतिम अवस्था आएगी तो तुम देखोगे कि तुम वही हो, तुम किसे छल रहे थे, तुम किसे ठग रहे थे, तुम अपने क्लास के किस टॉपर से कंपटीशन करते हो, तुम अपने क्लास के किस बच्चे को देख करके ये सोचते हो कि मैं इससे अच्छा स्टूडेंट हूं, वो भी तुम हो और वो भी तुम हो, तुम ही तुम हो। अखंड आत्मभाव जो विश्व में भरे, मैथिली शरण गुप्त जी मनुष्यता में कहते हैं, अखंड आत्मभाव जो विश्व में भरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे।
उसी से धरा कृतार्थ भाव मानती, उसी की कथा मां सरस्वती बखानती। यही होता है, आप समझिए। अखंड आत्मभाव जो विश्व में भरे, जो अपने मैं को सिर्फ ये ढांचा नहीं समझता, जो अपने मैं का विस्तार कर चुका है, वही महान है, वही महान है। उसी की जय जयकार होती है, उसी की जय जयकार होती है। ये मानव जीवन बड़ा कीमती है। इस जीवन से आप ब्रह्मा बन सकते हो, इस जीवन से आप ऐसे बन सकते हो कि देवराज इंद्र आपको प्रणाम करे। ये जीवन बड़ा कीमती है, इसकी सार्थकता को समझो। धर्म का पालन करने वाला, धर्मराज युधिष्ठिर को कष्ट दिया, किंतु अंत में अधर्मियों को काट के फेंक दिया गया और धर्मराज युधिष्ठिर ही चक्रवर्ती सम्राट के पथ पर दोबारा बैठे। आप समझिए, आप समझिए इन सब चीजों को। तो इस पाठ में सादगी और धर्म आपको दिखाया गया है। अच्छा आचरण, बच्चों को सुबह उठना चाहिए, है ना, 4 बजे नहीं तो 5 बजे, आपको तो स्कूल जाना है, उतना उठना ही पड़ता होगा। अरे 6 बजे तो उठ ही जाते होगे। उठो, थोड़ा दंड बैठक, व्यायाम अच्छे से करो, थोड़ा नाम जप करो, कीर्तन करो, 5 मिनट 2 मिनट, अरे 2 बार नाम ले लो भगवान का, और उसके बाद अपनी दिनचर्या में लगो। पिता तड़कर उठकर निबट नहाकर, पिताजी सुबह उठ करके भोर में 4 बजे सुबह उठ करके निबट नहा करके सारा शौच वगैरह नित्य कर्म करके पूजा करने बैठ जाते थे। हम बचपन से ही अंग लग गए थे, माता से केवल दूध पीने तक का नाता था, इसलिए पिता के साथ हम भी बाहरी बैठक में ही सोया करते, वह अपने साथ ही हमें भी उठाते और साथ ही नहला धुलाकर पूजा पर बिठा लेते। बच्चे को भी पिताजी सुबह सुबह उठाते, नहलाते धुलाते। माँ से बच्चे का ज्यादा नाता नहीं है। बच्चा ही कहता है हम बचपन से पिताजी के अंग लग गए थे, बचपन से ज्यादातर टाइम हमने साहब पिताजी के साथ बिताया, हम पिताजी के ही साथ रहते थे और वहीं हम नहाते, पिताजी हमें सुबह उठाते, नहलाते और उसके बाद नित्य कर्म करवा के पूजा पाठ करने बैठ जाया करते थे। ठीक है। मृदंग यानी कि वाद्य यंत्र, तड़के यानी कि प्रभात, तड़के उठ करके यानी कि सुबह सुबह उठ करके। ठीक है। हम भभूत का तिलक लगा देने के लिए उनको दिक करने लगते। दिक करने का मतलब होता है तंग कर देना कि बाबू हमको भी, पापा हमको भी तिलक लगाओ ना, हमको भी तिलक लगाओ ना। पिताजी पूजा करते थे तो भभूत यानी कि राख होती है, तो भभूत जो है उससे तो वो होती थी वहां पे पूजा में, अगरबत्ती वगैरह तो जलाते ही हैं, तो अरे हमें तिलक लगाओ ना, तिलक लगाओ ना, तो पिताजी भभूत की तिलक लगा दिया करते थे। अब आप समझिए, हम भभूत का तिलक लगा देने के लिए उनको दिक करने लगते थे, कुछ हंसकर, कुछ झुंझलाकर और कुछ डांट कर वह हमारे चौड़े लिलार में त्रिपुंड कर देते थे। लिलार यानी कि फोरहेड, चौड़ा लिलार, जिसका लिलार जितना चौड़ा है वो सौभाग्य का प्रतीक होता है, अच्छा होता है, नहीं है तो भी अच्छा है, ऐसी कोई परेशानी नहीं है। पर जिसका लिलार जितना चौड़ा है उसके माथे पर, जिसका माथा जितना चौड़ा है फोरहेड, उसके माथे पर तिलक उतना ज्यादा खिल के आता है। तो लेखक का बचपन से माथा चौड़ा था, उसके ऊपर पिताजी त्रिपुंड कर देते थे। भगवान है ना, भगवान शिव, पशुपतिनाथ जी, विश्वेश्वर, जो एकमात्र जगदीश की पदवी धारण करते हैं। एक साधक कहते हैं भवानी त्वत पानी ग्रहण परिपाटी फलमिदम। हाँ खैर तुम अभी ये नहीं समझोगे, तुम यहाँ ध्यान दो। तो हाँ, तो पिताजी भभूत का तिलक लगा देते हैं। और लेखक के बचपन से ही बड़े बड़े बाल थे, तो चोटी बांधनी पड़ती है, तो सर पे चोटी, देखना कितना क्यूट बच्चा लगता है, है ना। अब यहाँ कोई इमेज है कि नहीं प्रॉपर, यहाँ तो नहीं है शायद, पर मैं आपको यहाँ वो लेखक वाली इमेज दोबारा दिखा देता हूँ। हाँ, अगर आप इसी इमेज को ध्यान से देखोगे तो बच्चा है, सर पे चोटी है, तो माँ के साथ है, पर देखो लेखक को बचपन में चोटी थी और काफ़ी क्यूट लगते थे लेखक, और फिर चोटी थी और उसके बाद सर पे भभूत लगाना, तो खासा बम भोला बन जाते थे लेखक, है ना। पिताजी हमें बहुत प्यार से भोलानाथ कहकर पुकारा करते थे, पर हमारा असली नाम था तारकेश्वर नाथ। तीन नाम है, शिवपूजन सहाय जी, तारकेश्वर नाथ और भोलानाथ। शिवपूजन सहाय जी नाम का मतलब शिवपूजन, ये जो श्री शिवपूजन जी, ये जो नाम है ये पाठ में कहीं नहीं लिखा है। पाठ में दो ही नाम है आपको, तारकेश्वर नाथ और भोलानाथ। कि तारकेश्वर नाथ इनका नाम था और घर में इनको भोलानाथ कहा जाने लगा। स्टूडेंट्स पूछते हैं सर फिर शिवपूजन सहाय क्या नाम था? देखो शिवपूजन सहाय आगे चल के इनका मतलब डॉक्यूमेंट्स में मतलब इनका प्रॉपर नाम वही हो गया। घर एक होता है, गांव में होता है, एक राशि का नाम अलग होता है, पुकार का नाम अलग होता है। ये जो ग्रामीण जीवन से बहुत ज़्यादा फेमिलियर है वो समझ पाएंगे। आज़ादी से पहले की कहानी है ये, है ना। तो भी आप लोग शहर के पलने वाले बच्चे हो, आप कहाँ ये सब समझोगे। तो खैर आप यही ध्यान दीजिए। तो मतलब तीन नाम है, पाठ में दो ही नाम है। तारकेश्वर नाथ उनका असली नाम था, प्यार से उनको भोलानाथ पुकारा जाता था। वो भी बाबूजी को बाबूजी और मैया को मैया कह करके संबोधित करते थे। जब बाबूजी रामायण का पाठ करते तब हम उनकी बगल में बैठे बैठे आईने में, अब बाबूजी का नियम था कि सुबह उठ करके वो नित्य रामायण का पाठ करते थे, रघुनाथ जी की कथा का पाठ करते थे, है ना। तो अब रामायण का बाबूजी धर्मात्मा थे, धर्म रूपी, धर्म से बाबूजी चलते थे, धर्म से अर्थ कमाते थे, और धर्मात्मा पुरुषों की ही उत्तम संतानें होती है, नहीं तो कठिन होता है। तो धर्म से बाबूजी रामायण का नित्य पाठ करते थे। तो अब क्या है कि लेखक तो बड़ा छोटा है, वो कहाँ पाठ देख पाएगा। बचपन से ही संस्कार बच्चों के, हम बच्चों को क्या सिखाते हैं, Johnny Johnny yes papa, eating sugar, बच्चा झूठ बोल रहा है नो पापा। ठीक है अगर सिलेबस में, पर कभी किसी राम कथा में भी ले जाना चाहिए। वो भरत जी का प्रेम आप एक बार सोच करके देखिए। भरत जी, उनसे तीर्थराज प्रयाग ने कहा कि मांग लीजिए भरत जी, चार ही पदार्थ भरी भंडारा, धर्म अर्थ काम मोक्ष, क्या चाहिए? तो कहते हैं कुछ नहीं, जन्म जन्म रति राम पद, यही चाहिए। ना अर्थ चाहिए, ना धर्म चाहिए, ना काम चाहिए, कौशल्या कुमार मुझे राम चाहिए। भरत जी क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि मैं राम जी को प्रेम करूं, मैं जानूं, वो ना जाने।
वो मुझे कुटिल समझे, ये समाज मुझे गुरु और स्वामी का द्रोही कहे, वो ये चाहते हैं। आप समझ करके देखिए, आप और मैं, हम जब किसी से प्यार करते हैं तो हम ये चाहते हैं कि वो बंदा या वो शख्स जाने कि हम भी तुमसे प्यार कर रहे हैं, कि मैं भगवान की पूजा कर रहा हूं तो भगवान जान तो रहे हैं ना कि मैं पूजा कर रहा हूं, मैं ये प्रसाद चढ़ा रहा हूं, लड्डू चढ़ा रहा हूं, मैं व्रत रख रहा हूं, चढ़ा रहा हूं, मैं व्रत रख रहा हूं, भगवान जान तो रहे हैं। क्योंकि हमारे मन में क्या होता है, भगवान को अगर जानेंगे तभी तो भगवान कृपा करेंगे, फल देंगे। किंतु ऐसा प्रेम कि मैं राम जी को प्रेम करूं, मैं जानूं, किंतु वो ना जाने, उल्टा वो मुझे कुटिल समझे। <laughs> आप कब समझेंगे इन सब चीजों को? mata ka aanchal पाठ इसी भावना के बारे में है, धर्म के बारे में। ये पाठ सिर्फ गांव की कोई कहानी नहीं है कि हाँ गांव में बच्चे शादी का खेल खेला करते थे, रहरी में रहरी, दूल्हा के डोली के कन्या हमार मेहरी। नहीं, ये पाठ किस बारे में? ये पाठ सादगी के बारे में है। जिसका मन निर्मल नहीं है, पवित्र नहीं है, वो ये पाठ कभी समझ ही नहीं सकता। हृदय से इस पाठ को समझो, तभी ये पाठ आगे तक याद रहेगा और दोबारा इस वीडियो को कोई व्यू देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। पिताजी जब रामायण का पाठ करते तो लेखक शीशे में चुपके से अपने आप को देखते हैं कि पिताजी ने त्रिपुंड लगाया, मैं कितना अच्छा दिख रहा हूँ, और पिताजी देख रहे हैं तो लेखक शर्मा जाता था इस तरीके से। पिताजी भी हंसने लगते थे। पिताजी पूजा पाठ कर चुकने के बाद राम नाम लिखते, अपनी एक रामनामा बही। देखिए जब आप नाम लिखते हैं, ये भी मैं चाहता हूं आपको समझ में आए मेरे स्टूडेंट्स को, राम, कृष्ण, राधा, जो भी नाम आप लिखते हो, मतलब आप तो नहीं लिखते होगे, लिखते होगे ठीक है, अच्छी बात है बहुत, पर कहीं पे भी नाम नहीं लिखा जाता। ये वही नाम है जिसको उल्टा जप करके वाल्मीकि भय ब्रह्म समाना, ब्रह्म ऋषि बन गए कि रघुनाथ जी के जन्म लेने से पहले ही उनका जीवन चरित्र लिख दिया। ये वही नाम है जिसकी महिमा पूज्यपाद श्री गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कि अगर राम जी स्वयं अपने नाम की महिमा बखानना चाहे तो भी वो उसमें असमर्थ रहेंगे। ये वही नाम है, इस नाम की महिमा को समझ गया जो वो त्रिभुवन। अरे जब नाम भगवान अधीन हो जाते हैं तो और क्या बचता है। ये नाम ही नाम ही नाम है। अरे नाम कीर्तन करो तुम सुधर जाओगे, पाकर हरि प्रेम निश्चित ही तर जाओगे। नाम की महिमा बड़ी अद्भुत है। जो भी सिद्ध हुए हैं वो नाम जापक ही हुए हैं। आप समझिए नाम की महिमा, नाम की महिमा। माँ द्रौपदी ने नाम सुना, मुरटेर सुनी ठिरना रही पई है। जो माँ ने नाम पुकारा, माँ जानती है मैं एक बार कृष्ण पुकारूंगी, मुरटेर सुनी ठिरना रही पई है। प्रभु मेरा नाम, मेरी पुकार सुन करके अस्थिर नहीं रह पाएंगे, तुरंत तीव्र गति से आएंगे, है ना। तीन विमान उड़े तब नभ में, प्रभु तेजी से आए, उनके पीछे गरुड़ और प्रभु के आगे वस्त्र, और प्रभु ने स्वयं वस्त्र अवतार ले लिया।
तो ये चीज़ें हैं। तो बाबूजी जो है वो रामायण का पाठ करते थे, और जब वो रामायण का पाठ करते थे तो जैसे मैंने आपको बताया बाबूजी रामायण का पाठ कर रहे हैं, नित्य पाठ करते थे। बालक जो है हमारे लेखक बचपन में वो चुपके से अपने आप को देखते थे शीशे में, है ना। और फिर कभी कभी बाबूजी जब देख लेते थे, और रामायण में बाबूजी मग्न रहते थे पढ़ते वक्त, कभी उनकी नज़र चली गई तारकेश्वर नाथ भोलानाथ की तरफ, ये क्या कर रहा है, तो वो तो बाल लीला में अपने, जैसे हमारे रघुनाथ जी जब छोटे थे तो ये कैसे लीला, प्रभु तो प्रभु ही हैं, पर शिशु लीला कैसे करते थे प्रभु कि जैसे महाराज दशरथ के महल में बहुत सारी मणियाँ थी, मतलब महाराज दशरथ का वैभव मतलब काफ़ी कमाल का महल था, उसमें महल में कई खंबे थे जिसमें अलग अलग मड़ियाँ थी, तो हमारे छोटे से रघुनाथ जी जाकर के उन मड़ियों में अपने आप को देखते थे और लजाते थे, शर्माते थे। और महाराज दशरथ और है ना माँ कौशल्या और माँ सब बड़े प्रसन्न होते थे भगवान को शिशु लीला करते हुए देख करके। तो कुछ कुछ मतलब ये भोलानाथ भी वैसे ही कर रहे थे, आईने में देख रहे थे अपने आप को। पूजा पाठ कर चुकने के बाद वो राम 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 लिखते थे और उसके बाद उसको एक पोथी में बांध करके उसके बाद दोबारा राम नामी बही, यानी कि एक बुक की तरह आप कह सकते हैं जिसमें राम नाम राम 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 नाम के साबुन से जो मन का मैल छुड़ाएगा, निर्मल मन के दर्पण में वह श्री राम के दर्शन पाएगा। साबुन से छुड़ाना मतलब निरंतर नाम जप करो। और फिर 500 बार राम नाम लिख करके आटे की गोलियों में छोटे छोटे कागज़ के टुकड़ों पे हल्का हल्का राम राम लिखना बड़ा कठिन होता है। छोटा, जितने छोटे में आपको लिखना हो उतना कठिन होता है। छोटे छोटे 500 कागज़ के टुकड़ों पे रख लिख करके आटे में लिख उसको लपेट करके मछलियों को दाने दाने वो जो आटे की गोलियां हैं 500 मछलियों को देने चले जाते थे। आगे आपको बताएंगे, मैं आपको बता देता हूँ, जब पिताजी जाते थे वो 500 आटे की गोलियाँ, हर आटे की गोली के अंदर एक छोटा सा कागज़ है जिसमें राम नाम लिखा है, वो लेके गंगा जी यानी कि इससे हमें पता चलता है कि लेखक के गांव के पास गंगा मैया है, तो गंगा जी के पास जाते थे बाबूजी, तो लेखक बाबूजी के कंधे पर बैठ जाते थे, बाबूजी चलो चलो, और फिर बाबूजी जाते थे एक एक करके जो है मछलियों को आटे की गोलियां खिलाते थे। धर्मात्मा पुरुष थे बाबूजी। और जब वापस आते थे तो मैं आपको छवि दिखाता हूँ, कोई मान लीजिए कोई पेड़ है जिसकी टहनी जो है वो थोड़ी सी झुकी हुई है, लेखक पूरा समय बाबूजी के कंधे पर ही चढ़े रहते थे। और आते वक्त क्या होता था कि जब वापस आ रहे हैं तो जैसे कोई पेड़ है उसकी टहनी झुकी हुई है, तो बाबूजी भोलानाथ को उठा करके उस पेड़ की टहनी पर रख करके उसके ऊपर झूला झुलाते थे। आप इस बच्चे को ध्यान से देखिए, कितना क्यूट सा बच्चा है। सर पे ये वाइट इमेज है, मान लो वाइट कलर से ही सर पे त्रिपुंड किया हुआ है, चोटी है, एकदम क्यूट सा बच्चा भोलानाथ, तो भोलानाथ बम भोलेनाथ, भोलेनाथ के जैसा दिखता था। इनका असली नाम था तारकेश्वर नाथ। आगे चल के प्रसिद्धि में इनका नाम शिवपूजन सहाय हो गया। पाठ में आपको दो ही नाम दिए हैं, तारकेश्वर नाथ और भोलानाथ। और वो इस पे बैठा करके उन्हें झूला झुलाते थे लेखक को। अब आगे कहानी क्या होती, कभी कभी बाबूजी के साथ कुश्ती भी लड़ा करते थे।
है ना। कभी कभी बाबूजी के साथ वो कुश्ती भी लड़ते थे। और कुश्ती लड़ते वक्त क्या होता था कि जब बाबूजी के साथ वो कुश्ती लड़ते थे, छोटा बच्चा था भोलानाथ, तो वहाँ से आने के बाद बाबूजी के साथ कुश्ती लड़ी जाती थी। अब कुश्ती लड़ने में क्या होता था, बाबूजी शिथिल पड़ करके इसको बच्चे को बढ़ावा देते थे कि बच्चा बाबूजी को पकड़ता था और बाबूजी जानबूझ के गिर जाते थे, है ना। और फिर बच्चा बाबूजी के ऊपर बैठ जाता था छाती पे, बाबूजी उतान होकर पड़ जाते थे, यानी कि पीठ के बल गिर जाते थे। और उसके बाद बच्चा बाबूजी की मूछ नोचता था, बाबूजी ऐसे हंस करके थोड़ा झुंझला करके आप उसकी हाथों से अपनी मूछ को छुड़ाते थे। फिर बाबूजी उससे खट्टा मीठा चुम्मा मांगते। अब इसमें क्या होता है कि बाबूजी जैसे एक गाल का खट्टा चुम्मा लेके दूसरी गाल का मीठा चुम्मा लेने जाते तो अपनी मूछ जो है वो नुकीली वो गड़ा देते लेखक के। अब बच्चा है, उसके कोमल गालों में मूछ आप गड़ाओगे तो वो भी झुंझला जाता था और फिर और जोर से बाबूजी के बाल नोचने लगता था। छोटा बच्चा है तो बाबूजी फिर इस पर बनावटी रोना। देखो बड़े सौभाग्यशाली हैं वो लोग जिनको मतलब अच्छा बचपना मिलता है। तो वो बाबूजी उस तरीके से रोने लगते थे, झूठा रोना रोने लगते थे। यही है, यही यहाँ पे भी लिखा है, मैंने पूरा पढ़ नहीं रहा था। बाएं गाल का खट्टा चुम्मा लेकर जब वह दाहिने का मीठा चुम्मा लेने लगते तब अपनी दाढ़ी या मूछ हमारे कोमल गालों पर गड़ा देते, हम झुंझलाकर फिर उनकी मूछें नोचने लग जाते। इस पर वो बनावटी रोना रोते और हम खिलखिला करके हंसने लगते। उनके साथ हंसते हंसते जब हम घर आते तब उनके साथ ही हम भी चौके पर खाने बैठते। अब आप यहाँ पे एक क्रोनोलॉजी देखिए, आप सीक्वेंस देखिए, बच्चा शुरू से जब से उठा है वो बाबूजी के साथ ही है। अब आप पाठ में लेखक आपको शुरू में यही बता रहे हैं कि हम वो जैसा उन्होंने पहले कहा, हम बचपन से ही बाबूजी के अंग लग गए थे। एग्जामिनेशन में जब कोई क्वेश्चन आता है जिसमें लेखक और बाबूजी के संबंध का उसके विषय में वो आपसे प्रश्न पूछते हैं, तो आप ये टेक्स्ट बुक की लाइन जरूर अपने आंसर में लिखिएगा कि लेखक का ये मानना था कि वो बचपन से बाबूजी के अंग लग गए थे। या अगर क्वेश्चन इस तरीके से पूछते हैं कि लेखक को माँ के आंचल की याद क्यों आई, अंत में आप आगे देखेंगे, तब भी उसके आंसर में आप ये लिख सकते हैं कि हालांकि लेखक तो बचपन से ही बाबूजी के अंग लग गए थे जैसा उन्होंने पाठ में बताया है, किंतु इस परिस्थिति की वजह से उन्हें माँ की याद आई। जब आप इस तरीके से अपने आंसर्स लिखेंगे जिसमें टेक्स्ट बुक के कुछ इंपॉर्टेंट लाइन या इंपॉर्टेंट वर्ड्स जैसे अंग लग जाना यूज करेंगे, तो डेफिनेटली एग्जामिनर आपको अच्छे नंबर देगा। खैर, अब क्या होता है कि अब हाँ, आप इवेंट समझिए कि बच्चा सोता किसके साथ है, बाबूजी के साथ। जैसा उन्होंने कहा लेखक ने कि मेरा माँ से सिर्फ दूध पीने तक का नाता था और मैं पूरा समय बाबूजी, मुझे मेरे पिता से बड़ा प्रेम था। तो बच्चा रात में सोता था पिताजी के साथ। अब मानो दिन हो गया, पिताजी ही बच्चे को उठाएंगे, पिताजी ही बच्चे को नहलाएंगे धुलाएंगे, पिताजी ही उसे पूजा पर बैठाएंगे, पिताजी ही उसे कंधे पर बैठा के सैर करने ले जाएंगे, पिताजी ही उसे झुकी हुई पेड़ की डालियों पर झूला झुलाएंगे और घर आने के बाद अब पिताजी ही उसे खाना खिलाएंगे। मतलब बच्चा का माँ से तो कोई संबंध, कोई संभाषण कुछ हो ही नहीं रहा, माँ के साथ इंटरेक्शन।
पूरा तो पिताजी के साथ ही है। तो हंसते हंसते जब हम घर आते तब उनके हाथ से ही हम चौके पर खाने बैठते। वह अपने ही हाथ से फूल के कटोरे में गोरस और भात सान कर खिलाते थे। गोरस यानी कि दूध की बात हो रही है, गौ माता का रस यानी कि दूध, दूध भात बड़ा अच्छा लगता है। अगर वेद लक्षणा भारतीय गाय हो और उसका दूध हो तो गोरस, उसमें हल्का सी शक्कर डाल दी होगी, जो गांव के लोग हैं उन्होंने खूब खाया होगा गोरस और भात, दूध भात बच्चों को खिलाते हैं। जब हम घर आकर अफर जाते तब मैया थोड़ा, देखिए एक कारण है कि आपके यहाँ पे कभी भी भुखमरी से लोग ज़्यादा पीड़ित नहीं हुए, क्योंकि गाय भैंस होती थी तो दूध की व्यवस्था होती थी। दूध के साथ आप रोटी खा लो, सब्जी नहीं है तो, या चावल दूध खा लो, दूध भात अच्छा है। जब हम खाकर अफर जाते, अब अफर जाने का मतलब लेखक जब खा के एकदम मतलब उसका पेट जो है भर जाता, तब मैया थोड़ा और खिलाने के लिए हट करती। वह बाबूजी से कहने लगती, आप तो चार चार दाने के, अब माँ जो है, अब माँ तो माँ ही है, बच्चा चाहे कितना भी खा ले, माँ को यही लगता है कि वो बच्चा थोड़ा और खा सकता है, इसने ठीक से खाया कि नहीं। मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में इंट्रोडक्शन में ही बताया था, माँ जैसा प्रेम एक प्रभु ही है जो कर सकते हैं और एक माँ ही है जो कर सकती है, अन्यथा तो नहीं है, बड़ा कठिन है। तो आप इस चीज़ को समझिए कि माँ जो है वो बच्चा कितना भी सुखी हो, बच्चे को और कैसे सुखी बनाए वही सोचती है। तो बाबूजी खिला देते थे बच्चे का पेट, हाँ बाबूजी हो गया, बच्चे का पेट भर जाता था। बाबूजी अब उसका हाथ मुंह धुला देते थे, तब माँ आती थी, अरे अरे ये खा लिया, इतना जल्दी कैसे भोलानाथ ने खा लिया, हाँ मैंने खट खिलाया, अरे ये कटोरी में, ये वो बताते हैं ना आपको कि एक फूल के कटोरे में, फूल के कटोरे का मतलब अब मान लीजिए कि वो कोई बहुत बड़ा स्टील का नहीं, नॉर्मल सा एक कटोरा था फूल का। कुछ लोग मतलब बताते हैं कि एलॉय का कटोरा था, हो सकता है मेरे हिसाब से, जैसे बहुत ही ग्रामीण आज़ादी से पहले भारत को, तो आज़ादी से पहले के भारत की ये कथा है, तो उस वक्त लोगों के पास ये स्टील के इतने बर्तन नहीं होते थे, या तो मटके के बर्तन होते थे या चांदी के कुछ बर्तन होते थे, स्टील उतना तब यूज़ नहीं होता था, या फूल के कटोरी, ऐसे पत्तियों की कटोरी बना ली है ना, बांस की कटोरी बना ली, तो वैसा कोई फूल की कटोरी, वैसा कोई नेचुरल कटोरी में ऊपर दूध भात सान कर खिलाते थे। अब जब बच्चा खाकर पेट भर जाता तो माँ यही देखती थी कि अरे इतनी सी कटोरी में खिला दिया, इतना में कैसे पेट भरेगा, है ना। आप तो बच्चे के मुंह में चार चार दाने के कौर डालते हैं, कौर यानी कि एक बाइट, जैसे हमने दूध भात साना, अब ये जो हम एक कौर खा रहे हैं ये छोटा कौर है, तो चार चार दाने के कौर डालते हैं, इससे बच्चा थोड़ा खाता है, उसके बाद भी उसे लगता है कि उसने बहुत खा लिया, है ना। मर्दुए क्या जाने कि बच्चों को कैसे खिलाया जाता है, और महतारी के हाथ से खाने से ही बच्चों का पेट भरता है। जब बच्चे माँ के हाथ से खाते हैं तभी बच्चों का पेट भरता है। ये कहकर माँ उस कटोरी में और दूध और गोरस ले लेती और हमें बैठाती। अब हम तो खा के अफर गए थे, लेखक बोलते हमारा पेट तो भर चुका था, पर माँ है नहीं नहीं, माँ का हृदय नहीं मानता, और माँ कहती है कि नहीं नहीं बच्चे को भरमू कौर खिलाना चाहिए, ये थोड़ी कि बच्चा छोटा है तो ये लो चार दाने का, ये लो बच्चा खा लो, ऐसे थोड़ी खिलाते हैं, बच्चे को भरमू कौर खिलाया जाता है ना। अब माँ ऐसे ही खिलाती है। और अब लेखक का पेट भरा होता है तो माँ क्या करती है, लेखक खा नहीं रहे होते, मम्मी हो गया, मैया हो गया और नहीं खाऊंगा, तो माँ क्या करती है कि उसी में उसके हिस्से बना देती है। हिस्से कैसे बना देती है मैं आपको बताता हूँ ड्रॉ करके। ये कुछ वैसे एलिमेंट्स है, जैसे ये थाली है, मतलब तो ये खाना है तो इसमें क्या कर दिया, ऐसे कौर बना दिए, है ना। ऐसे जो दही भात था पूरा, मान लो इतना थोड़ा सा दही भात बचा था, उसको मल्टीपल कौर्स में जो है डिस्ट्रीब्यूट कर दिया और हर कौर को जो है नाम दे दिया कि मान लो ये बगुला है, ये गिरैया रानी है, ये मोर है, ये बतख है, है ना, और ये चिड़िया है। मतलब जल्दी इसको खा लो नहीं तो उड़ जाएंगे, कौन पहले खाओगे, कौन पहले खाओगे, मोर, मोर, अच्छा मोर पसंद है, लो मोर पहले खाओ, तो मोर खा लिया, फिर ये खा लिया। ऐसे चिड़ियों का नाम रख रख करके माँ जो है भोलानाथ को भोजन कराती थी और भोलानाथ भोजन कर लेता था। कोई पक्षी उड़ पाए इससे पहले लेखक ही उन्हें अपने पेट में उड़ा ले जाते थे। यहाँ एक लोकाक्ति का वो प्रयोग करते हैं। माँ जब कहती है कि मर्दुए क्या जाने, आप तो बच्चों के मुंह में चार चार दाने के कौर, बच्चे को भर मुंह कौर खिलाना चाहिए, जब खाएगा बड़े बड़े कौर तब पाएगा दुनिया में ठौर। जब बच्चा बड़ा बड़ा कौर, बड़े बड़े कौर खाएगा, यानी कि अच्छा खासा भोजन करेगा, तो दुनिया में अपने लिए वो अपनी स्थान बना पाएगा, अपनी जगह बना पाएगा। ठौर यानी कि जगह, स्थान। जब खाएगा बड़े बड़े कौर तो दुनिया में पाएगा ठौर, ये यहाँ पर माँ कहती हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब माँ तो खिला ही रही है, देखिए मैं खिलाती हूँ, मर्दुए क्या जाने बच्चों को कैसे खिलाना चाहिए, वो मैंने आपको जैसे बताया और फिर वो मैं आपको बता चुका हूँ पक्षियों के बनावटी नाम लेकर के। जब हम सब बनावटी चिड़ियों को चट कर जाते थे तब बाबूजी कहने लगते, अच्छा अब तुम राजा हो, जाओ खेलो। अब बाबूजी कहते अच्छा राजा हो तुम, जाओ खेलो। बस हम उठकर उछलने कूदने लगते थे। फिर रस्सी से बंधा हुआ काठ का घोड़ा, अब उस वक्त क्या होता है कि काठ का एक घोड़ा होता था, ठीक है, उसी को वो लेखक उसी के साथ काफी ज्यादा खेला करते, उसको खींच करके। अब पुराने जमाने में क्या ही वो होते होंगे खिलौने, मान लो कि काठ का घोड़ा है, है ना, यहाँ रस्सी से बच्चा जो है उसको खींच करके लेके जा रहा है और ये इसके नीचे ऐसी डंडियां होती है जिसके ऊपर ये चलता है, काइंड ऑफ ऐसा ही, ठीक है। तो वो अपना काठ का घोड़ा लेकर के चले जाते थे, उसके रस्सी से एक सिरे से उसको खींचते हुए। और फिर क्या होता था, जब कभी, अब क्या लेखक चला गया खेलने, बाबूजी ने तो कह दिया अरे तुम राजा हो जाओ खेलो। अब क्या है कि माँ घर के काम में व्यस्त हो गई सुबह सुबह, अरे घर में भी तो और काम होते हैं, झाड़ू कट बहुत सारे काम होते हैं, तो माँ काम करती है, फिर बच्चा आंगन में ही खेल रहा है। फिर माँ जब थोड़ा फ्री हुई काम करके तो भोलानाथ को माँ ने बोला इधर आओ, इधर आओ। अब भोलानाथ जाना नहीं चाहते, लेखक जाना नहीं चाहते, पर माँ जब भी फ्री होती है बच्चे को पकड़ लेती है। क्यों कि अरे सुबह से हो गया, चलो सिर पे तेल डालो, सिर पे तेल लगाओ। बच्चा बहुत छटपटाता है, हमको नहीं लगवाना है तेल, नहीं लगवाना है, लेकिन नहीं, माँ जबरदस्ती जो है एक चिरुआ कड़ुआ, चिरुआ यानी कि एक हाथ में जितना है कड़ुआ तेल यानी कि सरसों का तेल लेकर के बच्चे के सर पे लगा देती है। बच्चे को उस वक्त तो ये काफ़ी बुरा लगता है, पर देखिए ये कृपा ही है माँ की, ये माँ का प्रेम ही है। जब लेखक बड़े हो जाते हैं तो उनको बाद में समझ में आता है कि ये माँ का प्रेम ही था। सर पे जब आप हमेशा तेल लगाएंगे तो आपके, हमेशा नहीं पर जैसे रेगुलरली अगर आप तेल लगाते हैं बड़े होने के बाद, जैसे 2-3 दिन में, तो सरसों का तेल नहीं तो जो भी तेल आपको अच्छा लगे, तो आपके हेयर और आपकी स्कैल्प कभी बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं होगी, डैंड्रफ वगैरह नहीं होते हैं अक्सर। तो खैर बच्चों के स्पेशली जब उनके बाल नाजुक होते हैं तो उनके हेयर के हेल्थ के लिए इंपॉर्टेंट है। तो माँ ऐसे कड़वा तेल लगा दिया करती थी भोलानाथ को, वो बड़ा झुंझलाते थे, लेकिन उसके बाद भी माँ ज़बरदस्ती लगा देती थी। बाबूजी जो हैं वो इस बार माँ पे गुस्सा हो जाते थे, हम रोने लगते कि लाख छटपटाने पर भी एक चिल्लू कड़वा तेल वो हमारे सिर पर डाल के देती थी, हमारे सिर पे माँ जो है तेल लगा देती थी बच्चे को। जब बच्चा रोने लगता तो बाबूजी उन पर बिखड़ खड़े होते, बाबूजी माँ को डांटने लगते, अरे क्यों कर रही हो ऐसा, जाने दो, रोज तेल लगाना जरूरी है क्या, हफ्ता में 1-2 दिन लगाया जाता है। पर माँ तो माँ है, माँ वही है जो खुद डांट खा जाएगी, खुद दबक के रह जाएगी, किंतु उसके बाद भी बच्चे पर आंच नहीं आने देगी। ये महिमा है, मैंने आपको पहले ही बताया, माँ की महिमा तो स्वयं प्रभु भी नहीं वर्णन कर सकते, प्रभु ही तो माँ के स्वरूप में ही है, है ना, जननी तो सब की माँ ही है, संसार की सृजनहार। खैर तो हाँ, तो अब क्या है कि माँ पिताजी की डांट भी सुन लेती है, पर माँ कहती है कि ठीक है मुझे पिताजी डांटेंगे कोई बात नहीं, मतलब ये इसके बाबूजी डांटेंगे कोई बात नहीं, लेकिन चलेगा, मैं बच्चे का, अब सिर्फ तेल नहीं लगाती थी माँ, तेल लगाती थी, प्यार से बच्चे की चोटी बनाती थी। बच्चा, अब आप यहाँ दर्शन कीजिए, बच्चे को गुस्सा आ रहा है कि मैं खेल रहा था, मम्मी जबरदस्ती पकड़ के लाई, मैं मना कर रहा था लेकिन जबरदस्ती सबके सामने से मेरे को पकड़ के लाई, मैं मना कर रहा हूँ, जबरदस्ती तेल लगा रही है मम्मी, मम्मी ऐसा क्यों करती है। बच्चे को गुस्सा आ रहा है, बच्चा झुंझला रहा है, पर फिर भी माँ बच्चे पर क्रोध नहीं कर रही। अरे यहाँ सामने से आपको कोई झुंझला कर दो जवाब दे दे तो आप उसको तीसरा जवाब, ये भाई भाई बहुत हो गया, आप सामने से बोल दोगे। लेकिन बच्चे के लाख छटपटाने पे, झुंझलाने में, माँ के खिलाफ विद्रोह करने पर भी, माँ का विरोध करने पर भी माँ को गुस्सा नहीं आता, माँ कृपा ही करती है, क्योंकि माँ का स्वभाव ही कृपा करना है। तो माँ फिर माँ ऐसा ही नहीं सिर्फ तेल लगाती है, तेल लगाने के बाद अच्छे से बाल को गूंथती है, अच्छी सी चोटी बनाती है, उसके बाद बच्चे को रंगीन नए नवेले कपड़े पहनाती है और उसके बाद खेलने के लिए भेज देती है। बच्चा फिर खुश हो जाता है। ये प्रसंग हमें ये समझाता है कि माँ की डांट, माँ की क्रियाएं हमें कभी कभी बहुत क्रोध दिलाती हैं। हम चाहे कुछ भी कर ले, माँ को पलट के भी जवाब दे दे, किंतु माँ का हृदय ऐसा है कि माँ कभी हमारा अहित नहीं चाह सकती। वो सही कहते हैं, कुपुत्रो जायते क्वचिदपि कुमाता न भवति, पूत कपूत सुना है किंतु माता नहीं कुमाता। अनेकों कुपूत आपको सुनाई देंगे इस समाज में, किंतु माता कभी कुमाता हो ये आप नहीं सुनेंगे, ये संभव ही नहीं हो सकता। तो ये चीजें इस पाठ में वो आपको बता रहे हैं।
फिर माँ क्या करती है कि बच्चे को नजर ना लगे, तो माँ क्या करती है, काला टीका है ना बच्चे की नाभि में लगा देती है और लार पे और सर पे काजल लगाकर चोटी गूंथती है, उसमें फूलदार लट्टू बांधकर, यानी कि फूल का छोटा सा गजरा मान लो, वो ऐसे बच्चे के उस पर बांध देती है। बच्चे को माँ देखो बच्चे को कितना सुंदर बना रही है और बच्चा माँ का विरोध कर रहा है। और रंगीन कुर्ता टोपी पहना देती है। हम खासे कन्हैया बनकर बाबूजी की गोद में सिसकते सिसकते बाहर आते है ना, माँ नहीं छोड़ती, माँ एकदम कन्हैया बना देती। जब बाबूजी के साथ था तो भोलानाथ बन जाता था, है ना। <laughs> कि मतलब बच्चा सुबह उठता था, बाबूजी उसकी चोटी बनी होती थी, चोटी बाबूजी नहीं बनाते थे सुबह सुबह, चोटी माँ ही बनाती थी उसकी। जब सोया है तो चोटी बांध के सोए, उठा है तो भी चोटी बंधी होगी, तो चोटी बंधी होती थी। बाबूजी क्या करते थे, उसको नहला धुला देते थे, उसके बाद पूजा पे बैठाते थे और उसके बाद उसके सर पे त्रिपुंड कर देते थे। तो बच्चा बाबूजी के साथ भोलानाथ बन जाता था। और जब माँ की शरण में आता था तो एकदम जो चोटी है, माँ ने और अच्छे से चोटी को बांधा, सर पे तेल लगा के मसाज करके चोटी को बांधा, ऊपर फूलदार वो लट्टू यानी कि फूल का एक गजरा टाइप लगा दिया बाल में, खूबसूरत महक आएगी बच्चे के बाल से। उसके बाद बच्चे को ऐसे पुचकार करके यहाँ तिलक, काला टीका, नाभि में काला टीका, रंग बिरंगे कपड़े पहना के कन्हैया बना दिया, खासे कन्हैया बन जाते थे। अब बच्चा थोड़ा रो रहा था कि माँ ने जबरदस्ती पकड़ लिया, वो सिसकते सिसकते बाहर आता बाबूजी की गोद में और वहां पे उसे उसके सहपाठी मिल जाते हैं, यानी कि जिसके साथ बच्चा खेलता था अक्सर। बाहर आते ही हमारी बाट जोहने वाला बालकों का एक झुंड, हम उन खेल के साथियों को देखते ही सिसकना भूलकर बाबूजी की गोद से उतर पड़ते और हमजोलियों के दल से मिलकर तमाशा करने लग जाते थे। बच्चा जैसे ही देखता है कि उसकी उम्र के बच्चे और यहाँ आ गए हैं, तो बच्चा जो है एकदम से वो खुश हो जाता है, वो अपना सारा रोना भूल जाता है और खेलने कूदने के लिए वो बाबूजी की गोद से उतर के चले जाता है। अब यहाँ पे आगे लेखक खेलों का वर्णन करेंगे कि गांव में आजकल तो लोग वो पता नहीं वो मोबाइल के ऊपर गेम्स वगैरह खेलते रहते हैं या यूट्यूब के ऊपर खाना खाते वक्त भी इंस्टाग्राम देख ले, यूट्यूब पे कौन सा वीडियो देख ले, कौन सा रील देख ले, ये सब इसमें क्या है ना कि वो बचपना आपको वो नहीं मिल रहा जो आपको मिलना चाहिए। वो खेल, वो कूद, वो जोश, वो भोलापन। और ये मोबाइल की वजह से, मेरी बात कड़वी लगेगी पर मैं बोलूंगा, इस मोबाइल की वजह से बच्चों का भोलापन चला गया। आप साहब यकीन नहीं करेंगे, छोटे छोटे बच्चों को विश्व ब्रह्मांड का सारा ज्ञान है जो कदाचित बाद में होना चाहिए, वो ज्ञान भी उनको मोबाइल ने पहले ही उनको, क्योंकि वो वही सर्च करते हैं, उनको जो मिलता है वही देखते हैं। आजकल बड़ा ट्रेंडिंग है। मैं आपको अपने दिल के हृदय की बात बताऊं, मुझे बड़ा दुख होता है और मैं भी इसका शिकार था कभी। कोई अगर कोई क्या बोलते हैं उसको, नॉन वेज जोक कुछ तो बोलते हैं, कोई अगर कोई मतलब घटिया सी बात करेगा तो बड़ी जल्दी हंसी आ जाएगी, और कोई अगर मतलब फनी वे में ही कुछ अच्छा बोलने की कोशिश करेगा, नहीं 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 मजा नहीं आया। यानी कि मतलब देखो कितना जल्दी रिएक्शन मिलता है।
गंदी बातें तो मन ऐसे ही पहले पकड़ता है, उसके ऊपर से मोबाइल और उसकी संगत, तो बच्चों को ना मतलब समय से पहले ही बच्चे डिप्रेशन में जा रहे हैं, क्योंकि उनको लगता है हमने पूरी दुनिया देख ली है, अब हम क्या करेंगे लाइफ में, आगे क्या करूंगा। जिस बच्चे के पास मोबाइल नहीं होता वो एक्साइटेड होता है, वो खेल खेलेगा, एनर्जेटिक होगा। उसने कभी बंबई नहीं देखा, कलकत्ता नहीं देखा, अमेरिका, यही तो सब अमेरिका की सीरीज देख देख के अमेरिका ऐसा है वैसा है, सब दुनिया देख रहे हैं अभी से, किसी चीज के लिए एक्साइटमेंट ही नहीं है। ऐसा लगता है कि हाँ हम तो अंतरिक्ष वगैरह जो हमको देखना है यूट्यूब वीडियो पे देख चुके हैं, हमको सब पता है। दुर्भाग्य है ये। मोबाइल पे आप बड़े बड़े संतों की वाणी सुन सकते हैं, एक बार कोई सत्संग सुन करके देखो 2 मिनट। एक चोर हुआ, छोटी सी कहानी है सुनो। एक चोर था, मुझे कहानी ठीक से याद नहीं है, मैं गलत से ही बताऊंगा पर उसका मूल समझना। एक चोर था, उसने क्या किया, एक सेठ जी के यहां चोरी की। चोर ने सेठ जी के यहां चोरी की और भागा। अब सेठ जी ने क्या किया, सिपाहियों को, राज कर्मचारियों को बता दिया। अब राज कर्मचारी, अब सेठ जी ने थोड़ा मोड़ा देखा होगा चोर को, उन्होंने बताया कि इस तरीके के पोशाक कपड़े चोर ने पहने थे। अब राज कर्मचारी ढूंढने लगे, थोड़ी दूर पे उनको मिल गया। तो वो चोर पेड़ के नीचे कहीं बैठा हुआ था, वो सामान जो चोरी किया था वो लेके। चोर ने भी राज कर्मचारियों को देख लिया, राज कर्मचारियों ने भी दूर से चोर को देख लिया। चोर चोर भागो भागो। अब चोर भी सामान उठा के भागा कि पकड़ा जाऊंगा तो राजा सजा देंगे। अब वो चोर भागने लगा, राज कर्मचारी उसके पीछे भागने लगे। अब राज कर्मचारी की तो अपनी ट्रेनिंग होती है, वो बड़ी तेजी से भाग रहे हैं, अब ये भी भाग रहा है जान बचाने के लिए। अब ये थकने लगा धीरे धीरे, वो उसके पीछे भागे जा रहे हैं और राज कर्मचारियों को सूचित कर दिया किसी तरीके से जो दूर दूर है कि पकड़ो इसको, पकड़ो पकड़ो। अब ये क्या किया कि अब मैं क्या करूं, तो वहीं पे चोर जिस रास्ते से भाग रहा था वहीं पे एक ऋषि का आश्रम था। वहां पे एक महाराज जी जो थे वो सत्संग कर रहे थे। सत्संग यानी कि प्रवचन, वो अपने जीवन के सत्य से अवगत करा रहे थे, भगवान की चर्चा हो रही थी। अब वो वहां गया, अब क्या करूं, वहां और भक्त लोग भी आए थे महाराज जी का सत्संग सुनने के लिए। तो चुपके से वहां गया और उस भीड़ में बैठ गया। अब वो जो सिपाही लोग वहां आए उनको लगा कि ये तो पवित्र धार्मिक स्थल, यहाँ कहाँ वो होगा, उनको लगा होगा ये जरूर इस जंगल में अंदर कहीं और भागा होगा। वो ये सोच करके और दूसरी जगह चले गए। अब क्या है कि चोर वहां थोड़ी देर ही बैठा था। चोर जो महाराज जी बोल रहे थे सत्संग में, चोर का ध्यान उस पर नहीं था, उसका था कि बस जल्दी ये सिपाही को ऐसे देखता, जल्दी सिपाही जाए कि मैं उठ करके यहाँ से तो जिस दिशा में सिपाही जाए उसकी विपरीत दिशा में भागूं। अब क्या है, लेकिन कितना भी आपका मन ना हो फिर भी कोई कंटिन्यूसली कुछ बोले बोले जा रहा है तो कान में कुछ शब्द तो पड़ेंगे। तो महाराज जी की एक बात चोर के हृदय में, उसके मन में रह गई। वो महाराज जी ने ये कहा था कि जो दीक्षा ले ले, यानी कि गुरु बना ले, जो गुरु दीक्षा ले ले उसका नया जन्म हो जाता है। जो एक बार भगवान के मार्ग पे चलने का निर्णय ले ले कि आज से मेरा मार्ग भगवान का मार्ग, आज से मेरा और कोई कर्तव्य नहीं है, हरि शरणम हरि शरणम हरि शरणम, जो एक बार भगवान का नाम ले ले और जो एक बार गुरु दीक्षा ले ले उसका नया जन्म हो जाता है। गुरु दीक्षा लेना यानी कि गुरु बना लेना, फिर गुरु जी कान में मंत्र देते हैं, उपासना बताते हैं, नाम देते हैं कि नाम जपना, ये इस मंत्र का गुरुमाला से पाठ करना, उसका नया जन्म हो जाता है। उसने ये बात सुना, उसने सोचा पाप तो हम कर ही रहे हैं, कितनों को तो निपटा दिया है जिन्होंने हमें मना किया चोरी करने से, और अभी भी चोरी कर रहे हैं। तो जब सत्संग खत्म हुआ, वो सत्संग खत्म ही होने वाला था जब वो पहुंचा था, सत्संग खत्म हुआ, उसके बाद सब लोग महाराज जी से मिलके जाने लगे, तो वो अंत में था सूची के लाइन के, वो गया और महाराज जी को प्रणाम करके जब सब चले गए तो एकांत में कहा कि महाराज जी क्या ये सत्य है कि आपने जो कहा कि जो एक बार गुरु दीक्षा ले ले और भगवान के मार्ग पर चलने का निर्णय ले ले उसका नया जन्म हो जाता है? महाराज जी ने बोला हाँ पक्का। तो क्या हमारा भी नया जन्म हो जाएगा? महाराज जी ने बोला तुम कौन हो? तो बोला हम चोर हैं, चोरी करते हैं, अभी भी चोरी का धन लेकर आए हैं, कितनों को तो निपटाया है चोरी के चक्कर में, क्या हमारे जैसे का भी उद्धार हो सकता है, है ना? तो बोले हाँ हो तो सकता है, तुम उद्धार करवाना चाहते हो? तो चोर ने कहा कि देखिए महाराज जी अभी तो मेरी बुद्धि कह रही है कि हाँ हाँ अभी गुरु दीक्षा ले लो, बहुत पाप किए हैं, अभी सुधर जाओ, अभी मौका है, पर बाद में यही बुद्धि पलटी मारेगी, बोल देगी कि नहीं नहीं ये सब में क्या रखा है, चलो वो दूसरे सेठ के यहाँ चोरी करते हैं। आपको अगर मुझे अपना शिष्य बनाना है, गुरु दीक्षा देनी है तो अभी दे दीजिए, क्योंकि अभी मेरी बुद्धि चाह रही है गुरु दीक्षा लेना, आगे का मैं बता नहीं सकता। तो ऐसे लोगों के लिए ज्यादा वेट भी नहीं किया जाता, तुरंत कृपा की जाती है। तो उन्होंने बोला हाँ चलो, तुरंत उसको बुलाया, गुरु दीक्षा दे दी, कंठी पहना दी और उसके बाद हो गया। अब चोर ने चोरी का सामान कहीं साइड में फेंक दिया, वहीं दूर कहीं जाके, और उसके बाद वो फिर अब बोला अब तो मैं भगवान के मार्ग पे चल गया, दूसरे वस्त्र धारण करके गले में कंठी है और फिर नगर में निकल गया। अब राज कर्मचारी उसको हर जगह ढूंढ रहे थे, ये बात फैल चुकी थी कि कोई चोर है, तो राज कर्मचारियों ने बाजार में एक दिन उसको पकड़ लिया, अरे ये तो वही चोर है, वही चोर है, उसको पकड़ लिया। उसको पकड़ के लेके गए राजा के सामने और राजा के सामने बोला ये तो वही चोर है, हमको देख के उस दिन भाग रहा था। सेठ जी आए, उन्होंने भी पुष्टि कर दी कि हाँ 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 ये वही है जिसने मेरा धन चुराया था। और वो उस व्यक्ति से पूछा गया तो उन्होंने बोला, उस चोर से, उन्होंने बोला कि नहीं महाराज जी इस जन्म में मैंने कोई चोरी नहीं की, इस जन्म में तो जन्म। सेठ जी बोले अरे अरे जन्म, अभी 2 दिन पहले तो चोरी की थी, इस जन्म में चोरी नहीं की, इतना बड़ा झूठा और कपटी है, है ना, ये तो महाराज पक्का दंड के योग्य है। महाराज फिर चोर से पूछ रहे हैं इतना झूठ, चोर बोल रहा है पूरे विश्वास से पक्का महाराज इस जन्म में मैंने कोई चोरी नहीं की। अब महाराज भी संकट में आ गए कि सेठ जी कह रहे हैं कि यही चोर है, राज कर्मचारी भी कह रहे हैं कि हाँ ये उस दिन देख करके हमें भागा था, किंतु उसके बाद ये कह रहा है कि अब तो उस दिन उस समय क्या होता था, एक नियम होता था, जैसे कभी भी पुष्टि करनी होती थी तो वो एक नियम होता था कि जैसे एक तपती है ना कोयला है मान लो, तपती आग जो है, ऐसी वो भभकती हुई आग नहीं, कोयले को जला करके, यानी कि आग पर चलना होता था, तपती आग होती थी। और क्या करते थे, पाँव में धागे का एक टुकड़ा बांधा जाता था। अब इसको ज़्यादा क्वेश्चन मत कीजिएगा, बस समझिए। तो उस पाँव में धागे का टुकड़ा माना जाता था, बांधा जाता था एक, और कहा जाता था आग पे चलो, अगर तुम सच बोल रहे हो तो तुम बिना डगमगाए, बिना किसी तरीके से, और भगवान तुम्हारी रक्षा करेंगे, तुम इस आग को पार कर जाओगे। और अगर तुम झूठ बोल रहे होगे तो तुम्हारे पाँव के नीचे जो थोड़ी सी वो जो हमने जो धागा रखा है वो भी जल जाएगा और तुम्हारा पाँव जलेगा, तुम इस पर चल नहीं पाओगे। अब क्या है कि चोर को लगा परीक्षा देनी पड़ी। फिर चोर को ये याद आया कि मेरे गुरुजी ने जो कहा था, तो चोर को गुरु के वाक्य पे पूर्ण भरोसा था। तो चोर ने जब उसके पाँव के नीचे पट्टी बांधी गई, अब उसको डर तो लग रहा था, जो भी गलत काम करता है उसके हृदय में डर होता ही है, तो अब डर तो लग रहा था, लेकिन चोर ने जोर से यही बोला, तपती आगे नहीं नहीं मुझे गुरुजी पे, इस जन्म में मैंने कोई पाप नहीं किया, इस जन्म में मैंने कोई पाप नहीं किया, और वो चल दिया उस मार्ग पे। और पता नहीं कैसे वो पार हो गया। फिर जब देखा गया तो अरे जलना तो छोड़ो, झुलसा भी नहीं था वो धागा जो उसके पाँव के नीचे था। राजा ने बोला अरे बाप रे, ये तो कोई महात्मा लगते हैं, है ना, इस सेठ को फांसी पर टांगो कि इतने बड़े महात्मा के ऊपर इसने कंठी धारण किए हुए हैं, इसके ऊपर उन्होंने झूठा आरोप लगाया। फिर चोर ने बोला नहीं महाराज जी, झूठ ये भी नहीं कह रहे, मैंने चोरी तो की थी। तो कब की थी? महाराज जी 2 दिन पहले। पर तुम तो बोले इस जन्म में। फिर वो पूरी कहानी बताते हैं। तो आप समझिए, सत्संग बिनु सत्संग विवेक ना होई, बिना सत्संग के विवेक नहीं होगा, और बिना विवेक की आपकी बुद्धि सही गलत का निर्णय नहीं ले पाएगी। वो दोस्त कहेंगे चलो आज ये राक्षसी भोजन करते हैं, चलो ये खाते हैं, चलो ये सब करते हैं, लेकिन निर्णय बुद्धि नहीं कर पाएगी। निर्णय ले भी लेगी तो टिक नहीं पाएगी, वो विवेक के बिना नहीं होगा। बिनु सत्संग विवेक ना हुई, और विवेक कैसे मिलेगा, सत्संग कैसे मिलेगा? राम कृपा बिनु सुलभ न सोई, कृपा के बिना सत्संग नहीं मिलता। कई लोग कहते हैं हम भगवान को नहीं मानते, अभागे हैं, क्योंकि भगवान की भक्ति भी भगवान की कृपा से ही पाई जाती है। ये कृपा का मार्ग है। खैर अब यहां ध्यान दीजिए। हाँ तो वही मैं कह रहा था कि गांव के बच्चे ना अच्छे अच्छे खेल खेलते थे। तो अब ये गांव में उस समय आज़ादी से पहले के गांव का दर्शन करने का आपको सौभाग्य मिल रहा है, दर्शन कीजिए। अब ये अलग अलग तरीके के खेल नाटक करते थे। चबूतरे का एक कोना ही नाटक घर बनता। अब लेखक थोड़े अमीर घर से था तो उसके घर के बाहर चबूतरा था, सब बच्चे वहीं आके खेलते थे। बाबूजी जिस छोटी चौकी पर बैठकर नहाते थे वही रंगमंच बनती, उसी पर सरकंडे के खंभों पर। यहाँ बहुत सारे ना गांव के वर्ड्स का मतलब, यहाँ पे बहुत सारे मतलब ऐसे वर्ड्स का यूज किया गया है, सरकंडा, चंचलुआ, मतलब जो भी, जिसका मतलब आपको समझ में नहीं आएगा तो मैं एकदम डिटेल में घुस के नहीं आपको बताऊंगा क्यों उतना पूछते भी नहीं है। मोटा मोटी क्या खेल होते थे वो मैं आपको बता देता हूँ। तो पहले जो है वो क्या करते थे, वो दुकान लगाते थे, चलो दुकान लगाते हैं, दुकान लगाते हैं। तो जैसे यहाँ पे इन्होंने लगाने की कोशिश की है, तो क्या करते थे, सरकंडे यानी कि बांस के छोटे छोटे टुकड़े। बाबूजी की जो छोटी चौकी थी उसी के ऊपर बांस के चार कोने पे चार टुकड़े बांस के सरकंडे के टिका करके मिठाई की दुकान लगाई जाती। सरकंडों के खंबे बनाते, बाबूजी की छोटी चौकी थी, इधर एक सरकंडा, इधर एक, इधर एक, इधर एक, और कहीं से कोई कागज़ ला करके कैसा भी उसके ऊपर रख करके छोटी सी दुकान बना दी। चार सरकंडे के खंबे चौकी के ऊपर, ऊपर कागज़, मिठाई की दुकान बनाते थे। मिट्टी गीली करके उसको ऐसे करते ढेले, अरे ये लड्डू है, ये लड्डू है, कि किसका लड्डू, बूंदी का बनाया? नहीं नहीं, हम बेसन के बनाओ तनी, तू बूंदी के, तू क्या कर, हम मोतीचूर के बनाओ तनी। <laughs> कोई बोल रहा है मैं नारियल का, ऐसे मतलब वो मिट्टी है पर अलग अलग। ये ललकी मिट्टी है हनु, ये लाल मिट्टी है ना, हाँ ये मोतीचूर के लड्डू के लिए ले ले, ये काली मिट्टी है थोड़ी, ये भूरी मिट्टी है, ये बेसन के लड्डू के लिए ले ले। तो ऐसे बच्चे खेल खेल में ढेले के लड्डू बनाते थे। पत्तों की पूड़ी कचौड़ियाँ, गीली मिट्टी की जलेबियाँ, फूटे घड़े के बताशे आदि मिठाइयाँ सजाई जाती थी। ठीकरे के बटखरे और जस्ते के छोटे जस्ते भी होता है एक, छोटे छोटे टुकड़ों के पैसे बनते, कंकड़ छोटे छोटे। हम ही लोग खरीदार, हम ही लोग दुकानदार। बाबूजी भी दो चार गोरखपुरी पैसे खरीद लेते थे। गोरखपुरी पैसे का मतलब वो नकली पैसे जो हैं वो बाबूजी भी थोड़े मोड़े खरीद लेते थे कि हमें भी थोड़े पैसे दो। और वो अब अरे कंकड़ दे के कौन सी मिठाई, वो मिठाई भी तो बताशे वो घड़े के टुकड़े ही हैं, वही है कि वो लेकर के अरे मिठाई कितने का दिया, 100 रुपये किलो, 500 रुपये किलो, ऐसे वो दे करके खेलते थे बच्चे आपस में। बाबूजी भी इस खेल में उनका साथ देते थे। थोड़ी देर में मिठाई की दुकान बढ़ाकर हम लोग घरौंदा बनाते थे। धूल की मेड़ दीवार बनती और तिनकों का छप्पर, दातून के खंबे, दिया सलाई। घरौंदा यानी कि जहाँ पे चक्की वगैरह, मतलब आप कह सकते हो कि हाँ चक्की जिसपे आप आटा पीसते हो, चावल का आटा तो चावल भी पिसवा सकते हो, धान पिसवा लो, वही है। तो घरौंदा बनाते थे, उसमें दातून के खंबे। दातून क्या होता है आपको पता है ना, गांव में नीम के दातून, नीम की लकड़ियाँ, टहनी बड़ी, इतनी बड़ी बड़ी दातून नहीं होते, ब्रश के साइज के ही होते हैं। तो इतना बड़ा टहनी लोगे, ये लो ब्रश करो इससे। <laughs> अरे छोटी छोटी टहनियाँ होती है, तो उसके वो छोटे छोटे उसकी मतलब उसी को देखो दातुन का यूज़ करते हैं। दिया सलाई की पेटियाँ, दिया सलाई यानी कि माचिस को कहते हैं, माचिस के खाली डिब्बे ले आते थे। गांव के बच्चे जो जो चीज़ें जो वेस्ट भी होते थे उसको भी यूज़ करके बड़े अद्भुत खेल खेलते थे। और अब पाठ में आगे पढ़ेंगे, बच्चे इतनी मासूमियत के साथ खेल खेलते थे, इतने अद्भुत, इतने नए नए तरीकों से अजीब चीज़ों का प्रयोग करके खेल खेलते थे कि जो अक्सर वहाँ से उस रास्ते से जहाँ बच्चे खेल रहे हैं उस रास्ते से जो आने जाने वाले लोग भी थे वो भी कभी कभी रुक करके बच्चों के खेल देखकर आनंद ले लिया करते थे। ये बच्चों का बचपना है अपने आप में। आगे देखिए, हाँ, अब क्या होता था, भोज लगाया जाता था, ठीक है। पानी के घी, पानी को घी माना जाता था, धूल के पिसान, धूल को पिसान, बालू को चीनी माना जाता था। हम ही लोग ज्योनार तैयार करते। पहले क्या है, घरौंदा बना करके, मतलब हम यहाँ आटा चक्की बनाएंगे, यहाँ पे ये चक्की बनाएंगे, उसके बाद फिर हम भोज करेंगे, भोज करेंगे, चलो खाना बनाओ खाना बनाओ, ये तो घी लेकर आ, तो कहीं से थोड़ा पानी लेके आएगा, ये लो घी, उसमें क्या डाले पूड़ी, तो पत्तों की पूड़ियाँ होती थी तो पत्ते डाल दिए उसमें। <laughs> अरे समझ रहे हो, ऐसे बच्चे काइंड ऑफ घर घर खेलते थे। ज्योनार का मतलब भोज, दावत, वो दावत तैयार करते, हम ही लोग ज्योनार करते और हम ही लोगों की ज्योनार बैठती है ना, मतलब बच्चे ही भोजन तैयार करते और बच्चे ही भोजन करने बैठ जाते थे। तब बाबूजी भी धीरे से आकर पांत में, पांत होता है देखिए उसको पांत कहते हैं, पांत एक शब्द होता है। जैसे देखिए गांव में क्या होता है, जब भोजन कराया जाता है तो उसको पंत कहते हैं या पांत कहते हैं। मतलब क्या होता है ना, जैसे एक सिटिंग में 8 लोग बैठे, फर्श के ऊपर मान लो आपने वो कारपेट डाल दिया है, एक बार में 8 लोग बैठे, 8 लोग को भोजन कराया जाता है। तो एक बार जो पांत बैठ गई, 8 लोग जो बैठ गए, उसको एक पांत कहेंगे। अब ऐसा नहीं है कि आपका भोजन उठ गया तो आप खा के चल दिए, नहीं, पूरी पांत तभी उठेगी जब आठों का भोजन होगा। तो कोई अगर किसी का भोजन जल्दी हो गया तो वेट करेगा कि बाकी लोगों का भी भोजन हो जाए। जब बाकी सबका भोजन हो जाएगा, सभी लोग उसी में हाथ धोकर अपना प्लेट लेके एक साथ उठेंगे। तो पांत बैठती भी एक साथ है, उठती भी एक साथ है, गांव की परंपरा है। और इस it makes sense, इसका सेंस भी मेक करता है कि एक सिस्टमैटिक तरीके से काम होता है फिर, ठीक है। तब बाबूजी भी धीरे से आकर पांत में अंत में जिमने के लिए, तब बाबूजी बच्चों के खेल देखते उनके घर के सामने ही हो रहा है, तो फिर जब ये लोग अपना भोज करते ऐसे, तो बाबूजी भी चुपके से सर पे ऐसे लेके ऐसे मतलब पल्लू मतलब क्या बोलते हैं, गमछा रख के चुपके से बाबूजी भी साइड में बैठ जाते थे, हमको भी दो। <laughs> तो बच्चे जो है खूब हंसते थे और हंस के लोटपोट होके भाग जाते थे। जब भागते तो बाबूजी चिल्ला के बोलते थे, अब कब भोज होगा भोलानाथ, भोलानाथ, अब भोज अब कब होगा, अब अगली क्या बोल रहे थे, अब अगली ज्योनार कब होगी, है ना। ज्योनार का मतलब भोज या दावत, वो कब होगा। तो बच्चे जो है भोज करते हैं, ज्योनार यानी कि भोज। भोज के बाद अब बच्चे बारात भी निकालते हैं खेल खेल में, आप देखेंगे यहाँ पे दर्शन करेंगे। कभी कभी हम लोग बारात का भी जुलूस निकालते थे। <clears throat> नकली बारात बनाओ, चलो बारात बनाओ, कनस्तर का तंबूरा बनता। कनस्तर यानी कि वो टिन के कैन नहीं होते, वो कभी आपने देखे होंगे, अभी भी शायद कोई कोई समोसे वाले कभी कभी उसी से तेल डालते हैं ऐसे। कहाँ गया भैया, कलम दे दीजिए।
ऐसे रेक्टेंगल शेप के टिन के कैन होते हैं, ऊपर एक स्टिकर हो, मतलब ऊपर छेद होता है एक, इसी कैन को टिल्ट करके आप तेल डालते हो, है ना। तो मतलब इसी को आप कनस्तर मान सकते हैं। तो ऐसे कनस्तर जो हैं, ऐसे वो कनस्तर ले लेते थे, कनस्तर का तंबूरा बजता, कनस्तर को उठा करके तेल का तेल भर दिया, अब वो टिन का जो बड़ा सा कैन है वो खाली है, उसी का तंबूरा, उस पर कोई डंडी पकड़ के done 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 उस पर मारना, है ना, तंबूरा बजता। अमोले को घिसकर शहनाई बजाई जाती, आम के पत्ते को घिस के फोल्ड करके उस पर फूंक मारोगे तो शहनाई बजाई जा सकती है। टूटी चूहेदानी की पालकी, छोटी चूहेदानी नहीं, बड़ी वाली चूहेदानी जिसमें दो चार चूहे एक साथ पकड़ सको, वो चूहेदानी को, और ये तो पालकी है, पालकी है, एक बंदा यहाँ से पकड़, हालांकि चूहेदानी छोटी ही होती है पर फिर भी उसको बड़ी बन के कोई सर पे उठा के चलेगा, मैं पालकी लेके आ रहा हूँ, चूहेदानी है बट ऐसा प्रिटेंड करेगा मैं पालकी लेके आ रहा हूँ। कुछ लोग आम के पत्तों को लपेट करके फूं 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 शहनाई बजाएंगे, किसी को कनस्तर मिल गया, ये हम बजाएं, तू कुत्ते काहे बजाई हो, हम वो कनस्तर लेके, है ना, ऐसे ऐसे लेकर ठन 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 ठन, जैसे ढोल बज रहा है, शहनाई बज रही है, चूहेदानी यानी कि पालकी है, है ना। अब लेखक के घर के सामने हो रहा है लेखक खास, तो एक बकरी को पकड़ा जाता था, है ना, और लेखक उस बकरी के ऊपर बैठ जाते थे, उस बकरे के ऊपर, हाँ। और जैसे लेखक दूल्हा है और समधी बन करके लेखक चबूतरे के एक कोने से दूसरे कोने तक बारात लेके जाती थी, ठीक है। हम समधी बनकर बकरे पर चढ़ लेते और चबूतरे के एक कोने से चलकर बारात दूसरे कोने पे दरवाजा जाकर दरवाजे लगती। वहाँ काठ की पटरियों से घिरे, काठ यानी कि वही लकड़ी, गोबर से लिपे आम और केले, आप सब नहीं समझ पाओगे, मोटा मोटी समझो, आम और केले की टहनियों से सजाए हुए छोटे आंगन में कुल्हिए का कलसा रखा जाता था, छोटा एक कलश रख दिया जाता था जैसे दुल्हन के लिए रखा जाता है। वहीं पहुंचकर बारात फिर लौट आती। लौटते समय खटोली पर <clears throat> लाल ओहारा डालकर, खटोली के ऊपर छोटी सी एक खाट बनाई जाती थी, उसके ऊपर लाल कपड़ा डाल के दुल्हन को, अब कोई लड़का ही है उसी को दुल्हन बना दो, तो वहां पे दुल्हन बना दिया जाता था। लौट आने पर बाबूजी जो ही ओहार, अब क्या बाबूजी ये सब खेल देखते थे, बच्चे ये सब खेल खेल रहे हैं, तो कोई लड़का है उसकी आगे एक लाल कपड़ा डाल दिया दो लोगों ने, मतलब लड़का बैठ गया एक खाट के ऊपर, उसके आगे दो लोग लाल कपड़ा, एक ने यहाँ से पकड़ा एक ने वहां से पकड़ा, यहाँ लड़के को बैठा दिया, एक ने यहाँ से लाल कपड़ा पकड़ा एक ने वहां से लाल कपड़ा पकड़ा, ये दुल्हन है ये दुल्हन है। <laughs> मतलब बाबूजी आते थे, अरे मैं तो मुंह दिखाई दूं दुल्हन को, और जैसे जो ही बाबूजी दुल्हन का, वो तो कोई बच्चा ही होगा छोटा सा, जो ही बाबूजी कपड़ा हटा के दुल्हन का मुंह देखने की कोशिश करते तब तक दुल्हन भागी, ये भागे, सब बच्चे फिर भाग जाया करते थे, ठीक है। <laughs> और सब लोग हंस करके वहां से भाग जाया करते थे।
थोड़ी देर बाद फिर लड़कों की मंडली जुटती, बच्चे, वो आपको पाठ की शुरू की लाइन याद है, जहां बच्चों का संग तहां बाजे मृदंग, जहां बुढ़ों का संग वहां खर्चे का तंग। जब बच्चे होते हैं वहां तहां बाजे मृदंग, बच्चे जहां होते हैं वहां हुड़दंग मचती है, जोश मनाया जाता है, ये खेल खेलो वो। बच्चे के जीवन में आप निराशा कभी नहीं देखेंगे। पता नहीं बड़े होने के बाद हमें डिप्रेशन की बीमारी कहां से हो जाती है। बच्चा गिर गया, चोट लग गई, खून भी थोड़ा सा खरोच वरोच आ गई, कुछ भी हो, माँ ने बहुत डांटा, माँ ने पीट भी दिया, पिताजी ने डांट के थोड़ा पीटा भी, तो मतलब बाबू स्कूल में मास्टर जी ने सबके सामने खड़ा किया, सामूहिक बेइज्जती हो गई। उसके बाद भी बच्चा अगले ही पल खेलने लगता है और सब कुछ भूल जाता है। <clears throat> और आज के बच्चे पीयर प्रेशर में आके ना जाने, तो आप समझिए, तो बच्चा जो है एकदम हुड़दंग मचाता है, वो बहुत जल्दी सब कुछ भूल जाता है, क्योंकि बच्चे के अंदर मासूमियत होती है, कपट नहीं होता। तो ये तो हुड़दंग मचाते हैं, फिर ढोल बजने, फिर मृदंग बजाते हैं, यानी कि बच्चे हमेशा कोई ना कोई खेल खेलते रहते हैं। फिर बच्चे इकट्ठा होते हैं, राय जमती की खेती की जाए। अब आप यहाँ दर्शन कीजिए, जो खेल वो आपको बता रहे हैं। सबसे पहले, अगर मैं गलत नहीं हूं तो सबसे पहले उन्होंने मिठाई की दुकान लगाई, फिर ज्योनार किया यानी कि भोज किया, फिर बारात निकाली, नकली बारात। और अब ये लोग क्या कर रहे हैं, बीच में नकली वो आटा वाटा चक्की वक्की भी खोली थी, पर मेन मेन आप इतना भी याद, आटा चक्की छोड़ भी सकते हो, मेन आप याद रख सकते हो, याद रहे तो अच्छा है। मेन क्या है, मिठाई की दुकान लगाते थे, और क्या था मैं खुद ही भूल गया। मिठाई की दुकान लगाते थे, ज्योनार कराते थे, भोज कराते थे, बारात निकलवाते थे। कोई भी दो तीन आप याद रख लेना, चार पांच उदाहरण दिए हैं इसमें, तो मैंने आपको सारे याद करवाए हैं अभी शुरू से। पहले वो मिठाई की दुकान लगाते थे, फिर ज्योनार यानी कि भोज करवाते थे, नकली बारात, लेखक खुद किसी है ना <clears throat> अपने चबूतरे पे वो बारात निकालते थे। थोड़ी देर बाद फिर लड़कों की मंडली जो इकट्ठा होकर राय जमती खेती की जाए। अभी खेती का खेल, यानी कि मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं कि आपको याद आए। पहले क्या करते थे, सबसे पहले जो बताते हैं, सबसे पहले मिठाई की दुकान, टूटे हुए घड़ों को बताशा माना जाता था, है ना, पानी को घी, वो जोनार में यानी कि दावत में। पहले आप कह सकते हो कि वो नकली मिठाई, वो मिठाई की दुकान लगाते थे, भोज या दावत कराते थे, जोनार कराते थे। उसके बाद नकली बारात, बारात निकालते थे, बारात का जुलूस, और अब खेती कर जाते थे। चबूतरे के छोर पर घिरनी गड़ जाती और उसके नीचे की गली कुआं बन जाता। मतलब एक कोई नोकीला पात्र, उसको हल माना जाता था, और चबूतरा ऊंचा है तो उसके नीचे जो जगह है उसको माना जाता था कि नदी है, इसी में से नकली बाल्टी लेकर के खेत में पानी डालो। मूंज की बटी हुई पतली रस्सी, <clears throat> मूंज की एक रस्सी होती है, उससे बांध, मतलब दो बच्चे बैल बन जाते थे, चुक्कड़ बांध गराड़ी पर चढ़ाकर लटका दिया जाता और दो लड़के बैल बनकर मोट खींचने लगते। दो लड़के और रस्सी पकड़ करके बैल बन जाते, चबूतरा खेत बनता, कंकड़ उठा के बीज और ठेंगा, ठेंगा क्या होता है, हल जुहाटा। जैसे कंकड़ क्या होता है, छोटा पत्थर, ठेंगा बड़ा पत्थर मान सकते हैं, हल जुहाटा। बड़ी मेहनत से खेल खेत जोत बोए और पटाए जाते, फसल तैयार होते देर ना लगती और हम हाथों हाथ फसल काट लेते। काटते समय गाते थे, क्या गीत गाते थे? ऊंच नीच में बई कियारी, जो उपजी सो भई हमारी, है ना। कि ऊंच नीच में कियारी यानी कि जो भी फसल हुई। देखिए इस गीत का क्या मतलब है कि किसान मतलब ऊंच नीच में बई कियारी, जो उपजी सो भई हमारी। इसका देखो कियारी का मतलब होता है फसल, ऊंच नीच में मतलब क्या, देखो जब आप खेती करते हो तो खेती करने से पहले आपको खेत को कोड़ना पड़ता है, you have to plough the field, है ना। खेत को कोड़ते हैं, प्लाउ करते हैं, प्लाउइंग कहते हैं ना। या तो आप ट्रैक्टर से करो जैसे आज जोते हैं, या पहले बैल से हल जोतते थे। तो हल जोतना जरूरी है, चाहे ट्रैक्टर से जोती है या बैल से जोती है। हल जोतने से क्या होता है, जो आपकी जमीन उबड़ खाबड़ होगी, हल जोत करके क्या होता है वो एकदम प्लेन हो जाती है और अंदर की उपजाऊ मिट्टी भी बाहर आती है, वो भी एक बेनिफिट है। एक इंपॉर्टेंट बेनिफिट होता है कि ज़मीन ना सीधी दिखती है पर होती नहीं, कई जगह से थोड़ी ऊपर थोड़ी नीचे, कहीं कहीं पत्थर कंकड़ ज़मीन में अंदर धसे होते हैं। तो हल क्या करता है, उन सबको निकाल के ज़मीन को प्लेन कर देता है। अब मान लो कोई किसान है, उसकी ज़मीन उबड़ खाबड़ है, उसने ठीक से खेत को जोता नहीं है और ऐसे ही उसने उगा दिया, तो अब जो भी फसल उगेगी, चाहे वो अच्छी उगे या बुरी उगे, वो बिना शिकायत के उसी को काट लेगा, यानी कि उसी से संतुष्ट हो जाएगा, क्योंकि उसे पता है कि यार मैं खेत मैंने ठीक से जोता नहीं था, ऐसे ही उगा दिया था, ये तो जितना उग रहा है ये भी बड़ी मेहरबानी है भगवान की, नहीं तो इतनी भी नहीं उगती। तो वो अरे जैसे कोई स्टूडेंट है, उसने कम मेहनत की, मतलब उसने ज़्यादा मेहनत नहीं की यार, एक दो वीडियोस देख लिए होंगे और एग्जाम से पहले उसने कुछ मतलब मोटा मोटी जो उसको इंपॉर्टेंट लगा वो पढ़ा, और मान लो कि 100 में से उसके 82 मार्क्स आ गए। अब 82 आ गए तो वो मतलब शिकायत नहीं करेगा कि यार वो और 3 नंबर आते तो 85 हो जाता। वो बोलेगा नहीं यार, मतलब ऐसे भी मैंने ऑनेस्टली, अब सबको अपने दिल की बात पता होती है कि ऑनेस्टली यार मैंने उतनी मेहनत की नहीं थी, 82 भी बहुत है यार, हो गया, 100 में 82 कम थोड़ी है। वो संतोष कर लेगा, जो होगा उससे संतोष कर लो। एक बार के लिए 75 भी आ गया कम पड़े हुए प्री बोर्ड्स में या कहीं, बोलेगा ठीक है यार 75 भी बहुत, वो संतोष कर लेगा कि उससे पता है कि मेरे में कमी है। वैसे जब किसान को पता है ऊंच नीच में बई कियारी, कियारी यानी कि फसल, जब ऊंची नीची जमीन में जो जमीन उबड़ खाबड़ है, जिस जमीन को ठीक से जोता नहीं गया है, उस जमीन पे अगर कोई फसल भी उगती है, सो उपजी सो भई हमारी, वो बस हमारी हो गई, उसमें अब हम ज्यादा नखरा नहीं करेंगे कि ये खराब है वो खराब है, बस जो है उसे संतोष से ग्रहण करेंगे। फसल को एक जगह रखकर उसे पैरों से रौंद डालते, उस पर उसके ऊपर चढ़ फसल को, यानी कि वही वो पत्ते घास जो इधर से तोड़ते, नकली फसल है, उसको पाँव से ऐसे ऐसे नीचे रख के रौंदते, कसोरे का सूप बना करके मिट्टी का बना छिछला कटोरा। अब मैंने आपको बताया कि ये आज़ादी से, भारत की आज़ादी से पहले के गांव की कहानी है। तो उस वक्त, आज तो बर्तन स्टील व्हील का तब कोई खास प्रयोग नहीं होता था। स्टील मुझे पता भी नहीं तब तक एज एन एलॉय इन्वेंट हुआ भी था कि नहीं हुआ था। खैर, तो लोग ना वो फूल की कटोरी याद होगा, फूल पत्तों के बांस की कटोरी बनाते थे, फूल की कटोरी यानी कि पत्तों की कटोरी बना लेते थे, मिट्टी के बर्तन बना लेते थे, उसी में भोजन पाते थे। कोई बहुत अमीर होगा, कोई जमींदार, कोई राजा, तो हो सकता है कि वो चांदी की और सोने की थाली में खाते होंगे, सबको वो सौभाग्य नहीं नसीब था। तो वही है, वो उस तरीके के खेल खेलते थे, अपनी फसल को ही पाँव से रौंदते थे, मिट्टी के दिए के तराजू पर तौल करके, मिट्टी के दिए के तराजू। अब क्या है, दिया है, है ना, तो दिया जो है, एक दिया यहाँ रखा, एक दिया यहाँ रखा, और ऊपर तो कुछ है नहीं, ऐसे हाथ में ही पकड़ करके, हाँ हाँ आपको कितना चाहिए, 10 किलो, हाँ ये हो गया 10 किलो। अब वो खेल है तो सब माइंड में इमेजिन किया जा रहा है। तराजू का एक पाला एक दिया, दूसरा पाला दूसरा दिया, और किसी डंडे से नहीं तौल रहे हैं, ऐसे अपने हाथ से ही तौल रहे हैं, हाँ हो गया, ये लो इतनी फसल ले लो। और तब बाबूजी ये सब देखते तो पूछते, इस साल की खेती कैसी रही भोलानाथ, फसल कैसी रही। और फिर मतलब बाबूजी हर खेल में लास्ट में आते थे। आपको याद होगा जब वो मिठाई की दुकान लगाते हैं सबसे पहले, तो बाबूजी भी कुछ गोरखपुरिया पैसा खरीद लेते हैं कि मतलब कुछ नकली पैसे लेकर गए, अरे हमको भी थोड़ा, अरे हमरो के तनी मिठाई दा, कौन सा काजू का तेरे, अरे मोती चूर के लड्डू है, दे दो दे दो। तो वहाँ उसके बाद वो क्या करते हैं, उसके बाद वो ज्योनार करते हैं, यानी कि भोज करते हैं। तो उसमें बाबूजी भी चुपचाप पंगत में आके चुपके से, है ना, बाबूजी भी ऐसे चुपके से, लास्ट में बाबूजी भी आकर के भोज में <laughs> बैठ जाते हैं पंगत में, बच्चे भाग जाते हैं। उसके बाद बच्चे क्या करते हैं, उसके बाद सर याद नहीं आ रहा, अभी याद करना है क्लास में, शुभम सर के लेक्चर्स ऑडिटोरियम नहीं है, अभी याद करना है। पहले उन्होंने मिठाई की दुकान लगाई, उसके बाद उन्होंने जोनार यानी कि भोज किया, तीसरा बारात, लेखक एक बकरे के ऊपर चढ़ जाते हैं और उसके बाद बारात, और उसमें दो लड़के एक लड़की को दुल्हन बना के उसके सामने लाल कपड़ा रखते हैं, बाबूजी अरे मेरे को देखने तो दो, मुंह दिखाई तो करने दो। <laughs> जो ही बाबूजी कपड़ा हटा के दुल्हन का मुंह देखना चाहते हैं, बच्चे भाग जाते हैं। मतलब मैं कहना चाहता हूं कि हर खेल के अंत में बाबूजी कहीं ना कहीं आते हैं। <clears throat> अब चौथा खेल खेती है। इस बार बाबूजी हंस के पूछते हैं, और भोलानाथ इस बार की फसल कैसे हुई? जैसे जब ज्योनार होता था तो जब ये भोज करके भाग जाते थे तो कहते थे भोलानाथ अब कब भोज ज्योनार होगा, अब कब भोज होगा, है ना। ऐसे इस बार बाबूजी पूछते हैं कि इस बार की खेती कैसे हुई, और सब लोग ठिठक करके हंस के चले जाते थे। ऐसे ऐसे नाटक हम लोग करते थे, जैसे मैंने आपको बताया लेखक और अपने बचपन में वो ऐसे ऐसे खेल खेलते थे, है ना, लड़कियां लड़के सब होते थे, ऐसे ऐसे खेल खेलते थे कि जो लोग आसपास के लोग उस रास्ते से गुजर रहे हो भी थोड़ा रुक करके देखने लगते थे कि लड़का लोग कैसे, ये लड़की लड़का लोग कैसे खेल रहे हैं, क्या क्या इनके खेल हो रहे हैं।
जब कभी हम लोग ददरी के मेले में जाने वाले आदमियों का झुंड देख पाते हैं ना, तो फिर जोर जोर से चिल्लाने लगते, चलो भैया ददरी सत्तू पिसान की मोटरी। अगर किसी दूल्हे के आगे जाती, अब क्या है कि पहले वो ददरी के बारे में आपको बताते हैं। हाँ, ददरी क्या है? ददरी एक जगह है वहां की। क्या है? ददरी एक जगह है। जब हम कभी ददरी के मेले में जाने वाले आदमियों का झुंड देख पाते तो कूद कूद कर चिल्लाने लगते हैं। ददरी इनके गांव के पास एक जगह है जहां पर मेला होता है, तो कई लोग उस मेले को देखने जाते, तो ये लोग जोर जोर से चिल्लाने लगते, जोर जोर से चिल्लाने लगते। क्या चिल्लाते? चलो भाइयों ददरी सत्तू पिसान की मोटरी, चलो भाइयों ददरी। एक बच्चा चिल्लाता है, सब 8-10 बच्चे, चलो भाइयों ददरी सत्तू पिसान की मोटरी, सत्तू पिसान की मोटरी। इसका मतलब है कि चलो ददरी चलते हैं। अब देखो ये गांव की कहानी है, तो गांव में क्या है ना कि गांव गांव ही था, वहां लोग रहते थे, गाय भैंस लोग पालते थे। आपको अगर बाजार जाना है, मेला देखना है, तो आपको गांव से दूर जाना पड़ेगा, ददरी नाम की किसी जगह पे। और वहां पे चक्की नाका, गांव में तो मशीन वगैरह कुछ नहीं थी। अगर आपको चक्की, वो हाथ वाली नहीं, मशीन से अपना आटा पिसवाना है तो आपको ददरी जाना पड़ेगा। तो चलो भैया ददरी सत्तू पिसान की मोटरी, अपनी अपनी मोटरी उठाओ, सत्तू पिसाने के लिए ददरी चलो, ऐसे वो कहते थे। सत्तू क्या होता था, अगर मुझे सही पता है, हाँ, चने को पीस कर ही सत्तू, उसमें और चीजें मिलती हैं, मुझे ठीक से नहीं पता, बट सत्तू जिनको पता है वो कमेंट कर सकते हैं। बट सत्तू चने को पीस करके ज्यादातर बनाई जाती है, ठीक है। वो क्या, तो उसको पीस करके बनाया जाता है। सत्तू पाउडर फॉर्म में होता है, ये खाना चाहिए, ये आपके जीवन में बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें तो, मैं तो कहूँगा मुझे सौभाग्य मिला कि मैं उस समय में था जब सत्तू का प्रचलन था। आजकल तो ना जाने खत्म हो गया है। हम लोग क्या किए हैं, सत्तू को <clears throat> एक तो पूड़ी में भर करके लिट्टी, लिट्टी खाए होंगे आप लोग, लिट्टी एक होती है लिट्टी जिसके अंदर सत्तू नहीं होता, जो चोखे के साथ खाई जाती है। मैं उस लिट्टी की बात कर रहा हूं जिसको छान दिया जाता है, उसके अंदर सत्तू भरा जाता है। हाँ वही सत्तू। वो सत्तू क्या करते हैं, वो सत्तू को ना ऐसे आटा जैसे सानते हैं, वैसे उसको सानते हैं, है ना, उसकी गोलियां बनाते हैं ऐसे ऐसे करके, है ना, और वो सत्तू को खाया जाता है, बड़ा अच्छा होता है। शुरू में आपको लगेगा ये क्या खा रहा हूँ, पर उसका टेस्ट अच्छा होता है। उसको थोड़ा मिर्ची के अचार के साथ, नमक के साथ, कोई सब्जी हो गई तो सत्तू खाने से जो शरीर में तेज और जो ऊर्जा आती है वो वाकई कमाल की होती है, ठीक है। तो सत्तू पिसाना पड़ता है, जैसे आटा पिसाना पड़ता है, सत्तू पिसाना पड़ता है। बच्चे कहते हैं चलो भैया ददरी सत्तू, अपनी अपनी मोटरी लेके सत्तू पिसाने चलते हैं, चलो भैया ददरी सत्तू पिसान की मोटरी। अगर किसी दूल्हे के आगे जाती हुई ओहरादार पालकी देख जाते तब खूब जोर से चिल्लाने लगते। अब देखो यार ये छोटे बच्चे हैं <laughs> छोटे बच्चे हैं, खेल खेल रहे हैं। मानो गांव में किसी की बारात जा रही है, तो पहले क्या था, पालकी का चलन था। आजकल तो दुल्हन और दूल्हे गाड़ी से जाते हैं, उस वक्त उतने अमीर लोग नहीं हुआ करते थे, गाड़ियाँ भी इतनी नहीं होती थी, तो पालकी का चलन था। दो लोग इधर दो लोग इधर, पालकी में दुल्हन जाती थी। तो क्या होता था, पालकी आगे चलती थी और बारात पीछे चलती थी, है ना। तो आप समझिए, तो जैसे किसी बारात के आगे पालकी को दुल्हन को जाते हुए देखते थे तो बच्चे चिल्लाने लगते थे, रहरी में रहरी पुरान रहरी, डोला के कन्या हमार मेहरी। <laughs> अरे उसका मतलब कैसे बताऊं मैं तुम्हें, मेहरी का मतलब मेहरारू, मेहरारू मतलब मेरी पत्नी, हमारी बीवी। रहरी में रहरी पुरान रहरी, रहरी मतलब अरहर की दाल, मतलब अरहर की दाल पुरानी है और इस डोले की कन्या हमार मेहरी। मतलब ये बच्चे हैं, इसको गलत वे में नहीं लेना चाहिए। बच्चे हैं, मजाक में खेलते हैं। देखो कितने छोटे छोटे बच्चे हैं, तो ये मजाक में ऐसा कहते रहरी में रहरी हमार रहरी, डोला के कन्या हमार मेहरी। तो गांव के लोग शर्मा के हंसने लगते थे। लेकिन एक बार इनका नसीब खराब हुआ। ये जब ऐसा कर रहे थे तो एक बार क्या हुआ, इसी पर एक बूढ़े वर ने हम लोगों को बड़ी दूर तक खदेड़ कर ढेरों से मारा था। एक बार एक बूढ़ा व्यक्ति था, उसकी शादी हुई होगी, बूढ़ा मतलब एकदम 80-90 साल का नहीं, मतलब 30 साल का, उसको भी बूढ़ा कहते हैं, थोड़े बाल वाल इधर उधर पक गए होंगे। उसकी शादी हुई तो उसको अच्छा नहीं लगा, ये मेरी पत्नी को हमार मेहरी कह रहे हैं, बच्चे रिगा रहे हैं, वो ऐसे चढ़ा रहे हैं, वो पत्थर वत्थर लेकर, ये मार बच्चे को पत्थर। अब कोई होगा ऐसा, ज़्यादातर लोग तो बच्चों को हंस के टाल देते हैं, पर एक था वो खूसट खब्बीस की सूरत आज तक हमें याद है। ना जाने किस ससुर ने वैसा जमाई ढूंढा था। <laughs> ससुर मतलब लड़की के पिता ने कहाँ से अपने लड़की के लिए ऐसा लड़का देखा है। वो जैसे लड़की का पिता जो है वो जिससे अपनी बेटी की शादी कराएगा वो उसका जमाई हो जाएगा, तो कैसे कहाँ से रिश्ता ढूंढा वो कहते हैं यहाँ पे, ठीक है। वैसा घोड़ मुहा आदमी हमने आज तक कभी नहीं देखा, ऐसे घोड़े जैसा मुंह था उस आदमी का गुस्से में। अब क्या है, आम की फसल में कभी कभी खूब आंधी आती है। वहाँ बगीचा था एक आम का, बच्चे वहाँ जाते थे। गांव के बच्चों ने अपना जीवन अच्छे से जिया, वो बस फ्लैट में रह करके मोबाइल में गेम नहीं खेलते हैं, वो जाके पेड़ पे चढ़ना इधर उधर करना। तो आम के बगीचे में वो जाते हैं, वहाँ आंधी आती थी अक्सर। आंधी के कुछ दूर निकल जाने पर हम लोग बाग की ओर दौड़ पड़ते थे। आम के बगीचे, वो बारिश का मौसम होगा तो वहाँ आंधी आई थी थोड़ी उस एरिया में। जब थोड़ी आंधी आगे निकल गई, बारिश कम हो गई, तो बच्चे दौड़ के आम के बगीचे में चले गए। वहाँ चुन चुन कर घुले घुले गोपी आम चापते थे। गोपी एक आम का प्रकार है। तो अब बड़े बड़े गांव में तब ना उतना पॉपुलेशन नहीं थी इंडिया की आज़ादी से पहले, तो बहुत रिसोर्सेज थे, बहुत सारे पेड़ थे आम के, कई आम पक पक के गिर जाते थे। अब बच्चा छोटा है, वो पेड़ पे चढ़ कर के या पत्थर चला के डंडे से वो मार के वो आम तोड़ के नहीं खाएगा। जो आम स्वतः ही गिर जाते हैं बच्चा उसी आम को लेकर के खाता है, गोपी आम को। अरे हमको अच्छा आम मिला, हमको अच्छा आम मिला, तू दिखा तेरे को क्या मिला। ऐसे वो गोपी आम चबाया करते थे।
अब एक दिन की बात है, आंधी आई और पटपट गई, है ना। अब क्या है कि एक दिन अक्सर क्या होता था कि बारिश का मौसम था, कभी कभी हल्की मुल्की बारिश होती थी, फिर बारिश चली जाती थी। और जब बारिश चली जाती थी तो बच्चे सीधा दौड़ते थे आम के बगीचे में। अब क्या है कि एक बार बच्चे आम, बारिश आई चली गई, बच्चे आम के बगीचे में गए। अब बारिश फिर आ गई। अब बारिश आई तो अब जोर से आने लगी, जोर से, है ना, गरजने लगी, बिजली कौंधने लगी, यानी कि बारिश जोर से आने लगी। बारिश के जोर से आने से पहले बिजली कड़कने लगी, कौंधने लगी। तो अब बच्चों को लगा यार बारिश आई थी चली गई, हमें लगा अब दोबारा नहीं आएगी, हम आम के बगीचे में आ गए, अब तो फिर बादल गरज रहे हैं। तो बच्चे जोर जोर से चिल्लाने लगे, एक पैसा की लाई बाजार में छितराई, बरखा उधरे जाई उधरे बिलाई। एक पैसा की लाई बाजार में छितराई, बरखा उधरे बिलाई। तो ये उनके खेल होते थे, मतलब वो ऐसे कहते थे कि एक पैसे की, उस वक्त एक पैसा बहुत होता था। ये उस समय की बात है जब पैसा देखना बहुत बड़ी बात होती थी। अनाज सबके पास था क्योंकि सबकी ज़मीन थी, कोई भूखा नहीं मरता था, पर पैसा नहीं होता था। इसलिए तब बार्टर सिस्टम कुछ हद तक चलता था कि जैसे आपको कुल्फ़ी खानी है तो एक मुट्ठी घर से अनाज लेकर के दे दो और कुल्फ़ी ले लो। अनाज बहुत था, पैसे कम होते थे। तो क्या होता था, एक पैसे की लाई, एक पैसा बहुत होता था। लाई यानी कि मीठा होता है वो, आपने तिलगुड़ जो उत्तर भारत के बच्चे समझ पाएंगे, लाई मीठा होता है वो, है ना, है ना। तो वो मतलब मीठी एक चीज़ होती है। अब ऐसा मान लो एक पैसे की लाई बाजार में छितराई, जैसे क्या होगा, आप कहीं पे मीठी चीज़ छितार दो, जैसे कि ये कमरा है, उस कोने में आप मिठाई डाल दो हल्की सी, देखना आप चींटियां अगर यहाँ होंगी तो अपने आप वो वहाँ चली जाएंगी। वैसे एक पैसे की लाई, अब लाई खाने में बड़ी टेस्टी होती है, मीठी होती है, तो ये बरखा बरखा एक पैसे की लाई ना बाजार में हमने छितार दी, जाओ उधर जाओ उधर जाओ, बाजार यानी कि वो <clears throat> ददरी ददरी चले जाओ, चलो भैया ददरी सत्तू पिसान की मोटरी है ना, तो वो वहाँ चले जाओ वहाँ चले जाओ, यानी कि दूर चले जाओ यहाँ से, आम के बगीचे से दूर चले जाओ, हम खेलेंगे चुन चुन के गोपी आम खाएंगे। तो वही है। लेकिन बरखा नहीं रुकी। अब बरखा थोड़ी आपकी बात सुनेगी, वो थोड़ी, उसको नहीं पता कि बच्चे ईड़ा बना रहे हैं, बच्चे मूर्ख बना रहे हैं, है ना। और भी मूसलाधार <laughs> जितना सोचा था उससे और ज़्यादा जोर से बारिश होने लगी, है ना, हमको बेवकूफ़ बनाता है ले, और जोर से। अब बच्चे क्या है कि चिपक गए अठई की तरह। अब बच्चे, अब जोर से बारिश होने लगी, कहाँ गए साहब, तो बच्चे पेड़ के तने से जोर से चिपक गए, एकदम ऐसे जोर से चिपक गए बच्चे, है ना, अठई जैसे एक कीड़ा होता है जो, मतलब वही आप समझ जाओ, मैं वो एग्जाम्पल नहीं देना चाहता, बट वही है, जैसे कीड़ा चिपक जाए किसी के, है ना, वैसे वो बच्चे पेड़ के तने से एकदम जोर से चिपक जाते हैं कि हम भीगे ना। अब आगे क्या होता है, मगर बरखा था नहीं, जमी नहीं, यानी कि मतलब जो जोर से बारिश हुई तो, बट ठीक है थोड़ी देर बाद खत्म हो गई। बरखा बंद होते ही बाग में बहुत से बिच्छू नजर आए, हम लोग डरकर भाग चले। बिच्छू आने लगे तो अब लेखक डर के वहां से भाग गया अपने सारे साथियों के साथ। हम लोगों में बैजू बड़ा ढीठ था। मान लो कि <clears throat> किसको बैजू बनाए, ये रेफरेंस इमेजेस है, बच्चा इस ऐसा नहीं दिखता था, बच्चे की तो चोटी होती थी और छोटा था, ये बस रेफरेंस इमेजेस है पीपीटी को थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए। मान लो ये बैजू है, नहीं नहीं इसको बैजू नहीं बनाते हैं, है ना। मान लो ये बैजू है <laughs> तो अब बैजू क्या करता है कि वो थोड़ा ढीठ था, यानी कि ज़्यादा ही मतलब मस्तीखोर टाइप का बच्चा था, ज़्यादा ही मस्ती करने वाला था। तो बीच में मूसन तिवारी मिल गए। बच्चे आम के बगीचे में थे, खेल रहे थे। एकदम से क्या हुआ कि बारिश जोर से आने लगी, मतलब पहले तो बादल गरजने लगी। बच्चों को लगा यार बारिश आ जाएगी। बच्चों ने बारिश बादल को लालच दिया, बारिश को, एक पैसा की लाई बाजार में छितराई, बरखे उधरे बिलाई। लेकिन बारिश तो हुई जोर से, लेकिन चलो जल्दी बंद भी हो गई। जब बारिश बंद हो गई तो वहाँ बाग में बगीचे में आम के बिच्छू आ गए बहुत सारे, बच्चे डर के भाग गए। तो भाग रहे थे तो बीच में मूसन तिवारी, एक गांव के बुजुर्ग थे, वो मिल गए। उनको थोड़ा सूझता कम था, आयु के साथ क्या है कि समझ थोड़ी सी, थोड़ा आदमी का रिएक्शन टाइम कम हो जाता है। आप जो बाइडन को देख लीजिए, है ना, इधर मिल रहा है तो ऐसे who is next, who is next, पता नहीं आप रिलेट कर पाओगे ना। अभी हाल ही में ब्रिक्स नहीं, माफ कीजिए ब्रिक्स नहीं, क्वाड के समिट में वो भूल ही गए कि अगला किसको इंट्रोड्यूस करना है। तो मतलब एक उम्र के बाद ना सूझता कम है थोड़ा, तो इनको भी कम सूझता था। तो बैजू को पता था ये कहाँ गया, वो बैजू मरखा किधर गया, ये मरखा को पता था कि इनको सूझता कम है, तो ये जानबूझ के उनको चिढ़ा के बोला, बुढ़वा बेईमान मांगे करेला का चोखा, है ना। <laughs> अरे मेरे को बताओ, चोखा खाए हो कभी? चोखा जिनको नहीं पता यार, समोसा तो सबने खाया होगा। तो समोसे के अंदर आलू को मैश करके, समोसा खाते हो तो अंदर आलू ही तो होता है, आलू को मैश करके डाला जाता है, वो चोखा ही है एक तरीके से। हाँ, उसमें और थोड़े मसाले डाले हैं और कुछ अलग अलग चीज़ें डाली है, समोसे के अकॉर्डिंग उसको बनाया। चोखा वही है, आलू को उबाल के छील के आलू को मैश करके उसमें तेल पड़ता है, नमक पड़ता है, थोड़ा प्याज पड़ता है, मिर्ची पड़ती है। मुंह में पानी आता है क्या? नहीं। तो चोखा बनता है। तो अब कोई चोखा तो आलू का बनता है, कोई करेले का चोखा खाएगा? मानो करेले को उबाला जाए, उबालने के बाद कोई भी चीज़ सॉफ्ट हो जाती है, और करेला सॉफ्ट हो गया, उसको छील करके अब उसको मैश करके दिया जाए आपको, ये लो बेटा खाओ बाबू करेले का चोखा खाओ। कोई खाएगा? नहीं खाएगा। इतना कड़वा होता है यार करेले का चोखा, कोई वो नहीं खाएगा करेले का चोखा। तो वो चिढ़ाने के लिए बोल रहे थे। अरे जैसे किसी को चिढ़ाते ये बोल के थोड़ी है कि अरे ये मांग रहे हैं हमको गाजर का हलवा, नहीं बोलेंगे घास का हलवा मांग रहे हैं, तभी तो चिढ़ाना हुआ ना, क्यों घास का हलवा होता नहीं है, गाजर का हलवा तो होता है। तो आप यहाँ दर्शन कीजिए, वो कहते हैं बुढ़वा बेईमान, एक तो बेईमान बोला, कहा मांगे करेले का चोखा, बेईमान क्यों है, करेले का चोखा मांग रहे हैं। देखो अब सब लोग हंसने लगे, सब अब उनको सूझता कम था, उनको समझ नहीं आया, सब लोग एक सुर में बुढ़वा बेईमान मांगे करेले का चोखा, ये बुढ़वा बेईमान, ऐसे सब लोग।
ऐसा कभी करना नहीं चाहिए। मैं उस फील में आपको लेके जा रहा हूँ ताकि आप चैप्टर को मज़ेदार तरीके से पढ़ें, ठीक है। तो वो सब लोग ऐसे चिल्लाने लगे, चिढ़ाने लगे। अब सब बैजू के सुर के सुर है ना, हम लोगों ने भी यानी कि बाकी बच्चों ने भी बैजू के सुर में सुर मिला दिया। सब लोग बुढ़वा बेईमान बुढ़वा ऐसा बोलने लगे, मांगे करेला का चोखा। लेकिन खबरदार इस चीज़ को आपने ज़्यादा चिढ़ाया किसी को, है ना। सब लोगों ने मिलकर यही चिल्लाना शुरू किया। मूसन तिवारी ने बेतहा, अब उनको थोड़ा लेट सूझता है, इसका मतलब थोड़ी कि सूझेगा ही नहीं। अब सूझा ये बोल रहा है और डंडा उठा के मार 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 एक नहीं के मार, बच्चों को मार। <laughs> तो बच्चे फिर जोर से वहां से भागने लगे। मूसन तिवारी भी बूढ़े थे लेकिन उन्होंने भी खदेड़ा, वो भी बच्चों के पीछे भागने लगे। अब बच्चे क्या है, थोड़ा तेज भागते थे, अपने अपने घर की ओर आंधी हो चले, यानी कि बच्चे अपने अपने घर की ओर भाग गए। जब हम लोग ना मिल सके तब तिवारी जी सीधे, मूसन तिवारी जी जिनको कम सूझता था, पाठशाला चले गए। अब उस वक्त क्या था कि आज के स्कूल, आज के टीचर और स्टूडेंट का रिलेशनशिप और तब के टीचर और स्टूडेंट का रिलेशनशिप अलग था। आजकल तो बच्चों को बड़ा प्यार से पढ़ाना पड़ता है, पहले तो डांट पड़ती थी, मार भी पड़ती थी, हाथ के ऊपर डंडे से मारेंगे, नकल्स के ऊपर थोड़ा मारते थे। बच्चे को सिखाने के लिए मास्टर जी के प्रति एक रिस्पेक्ट और एक डर होता था बच्चे के अंदर कि हम होमवर्क नहीं करके लाएंगे तो पूरी क्लास के सामने खड़ा कर दिया जाएगा। या मतलब पहले भी ऐसा नहीं था कि बहुत मारते थे लेटा लेटा, ऐसा कोई इतना भी कोई जालिम थोड़ी है वहाँ पे। Nobody is a sadist. Sadist किसको कहते हैं? जो दूसरे को दुख दे के सुख की अनुभूति करता है। नहीं, बट हाँ थोड़ा मतलब होता था, हाथ के ऊपर छड़ी से मार देंगे। तो अब क्या है, बचपन में उतना तो मार खाना भी चाहिए, तभी जो बर्तन जिसको ठोक के नहीं बनाओगे वो सही आकार में नहीं बनता है। खैर, तो अब क्या है, मास्टर जी का बड़ा डर था, जो मास्टर जी कहेंगे सब बच्चे वही करेंगे। तो मूसन तिवारी जी गए कि इन बच्चों के मास्टर जी को शिकायत करता हूँ, इनके ऐसा ऐसा बोल रहे हैं, मेरे को बीमार बोल रहे हैं, बोल रहे करेले का चोखा मांग रहा हूँ मैं। तो गए शिकायत करने, शिकायत किया, मास्टर जी को अच्छा नहीं लगा। तो मास्टर जी ने क्या किया, दो और इन लोगों को नहीं जिन्होंने चढ़ाया था, लेखक और उनके दोस्तों को, और भी बच्चे उस पाठशाला में पढ़ते होंगे, उनके परिचय के दो बच्चों को बुलाया, मतलब और बच्चों को बुलाया, बोला कि मूसन तिवारी जी कौन कौन था आगे? तो उन्होंने बोला कि वो भोलानाथ वाला, वो भोलेनाथ थे, यानी कि भोलानाथ था, और कोई बैजू करके था, और एक दो लड़के थे मैं नहीं जानता। हाँ तुम लोग भोलानाथ बैजू, गांव में क्या हर कोई हर किसी को जानता है। अब आपको कोई कह दे कि यार तुम्हारे घर के चौक के बगल में ना एक बिल्डिंग है, उसमें ना एक पंकज नाम का लड़का रहता है, उसको बुलाओगे? तुम बोलो कौन पंकज भाई? <laughs> मेरे पड़ोस में कौन रहता है मेरे को उसके लड़के का नाम नहीं पता, चौक पे रहता है उसका नाम मैं तुमको बताऊं। अरे पर गांव में सबको सब पता होता था, आज भी गांव का कल्चर आप कभी जाओ तो वैसा ही है। तो बैजू, भोलानाथ, तारकेश्वरनाथ और एक दो लोग थे उनके, जाओ पकड़ो। अब मास्टर जी खुद थोड़ी जाएंगे दौड़ने, बच्चों को भेजा। <clears throat> जो ही हम लोग घर पहुंचे तो ही गुरुजी के सिपाही हम लोगों पर टूट पड़े। अब वो जो सिपाही थे, यानी कि जिनको मास्टर जी ने भेजा था, वो जानते थे कि बच्चे छोटे हैं, चिढ़ा के घर ही भागेंगे। वो लेखक से पहले ही लेखक के घर पे पहुंच गए थे। और फिर लेखक जैसे घर आए, आओ बाबू तुम्हारा ही तो वेट कर रहे थे, आओ। लेखक को पकड़ा और लेके चले गए। बैजू तो 9 2 11 हो गया। ये चालाक था बैजू, किधर गया? बैजू को ढूंढो यार जरा, बैजू किधर गया? हाँ, बैजू चालाक था, लेखक फंस गया बेचारा भोला भाला। बैजू चालाक था, जिसने जैसे दूर से देख लिया कि सिपाही ये, वो दूर भाग गया, अपने घर ही नहीं गया थोड़ी देर। अब लेखक घर गए, वहीं पे सिपाही खड़े थे, बैजू तो चला गया और ये लेखक पकड़े गए, है ना। अब लेखक पकड़े गए तो अब बाबूजी को खबर मिली। पहले तो मास्टर जी ने खूब सुनाया, बाबूजी को खबर मिली, बाबूजी दौड़ते हुए स्कूल पहुंचे कि यार मेरे लड़के को पकड़ लिया है, है ना। और फिर गांव में उठा, बाबूजी ने हाल सुना, दौड़े पाठशाला पहुंचे, गोद में उठा करके पुचकारने लगे और फुसलाने लगे। पर हम दुलारने से चुप होने वाले लड़के नहीं थे। रोते रोते उनका कंधा आंसुओं से तर कर दिया। वह गुरुजी की चिरौरी करके हमें घर ले गए। यानी कि अब क्या होता है कि पापा जाते हैं, वही बोलते हैं बाबूजी की माफ़ कीजिए, छोटा लड़का है वो, कोई बैजू नाम का कोई, वो कोई दूसरा लड़का बोल रहा था मजाक में, बच्चे हैं छोटे हैं, इतने कहाँ समझ है। तो मास्टर जी भी अरे यार सब समझते हैं छोटे बच्चे हैं, ठीक है, वो सबक सिखाने के लिए भेजा था खाली उनको, बोला चलो ठीक है जाओ, तो चले गए। अब लेखक लेकिन बहुत रो रहा था क्योंकि मास्टर जी ने पहले दबकाया होगा, डफरा के डांट दिया होगा। अब रोए जा रहा था, रोए जा रहा था, बाबूजी का पूरा कंधा भिगो दिया आंसू से। अब जैसे बाबूजी उसको गोद में उठा के थोड़ा आगे गए थे पाठशाला से, तो वहां पे ना और बच्चे वापस मिल गए। अब जो ही बच्चों को देखा एकदम से लेखक जबरदस्ती, बाबूजी हमको खेलने जाने दो, एकदम से उसका रोना भूल गया। फिर बच्चा एक्साइटेड हो गया, खुश हो गया। अब बाबूजी की गोद से बाबूजी बोले अरे नहीं नहीं अभी मत खेल यार, अभी अभी तो लफड़ा हुआ, अभी फिर तुम करोगे जा करके। लेकिन नहीं नहीं बाबूजी, जबरदस्ती बाबूजी की गोद से उतर करके फिर अपने सहपाठियों के साथ जा करके खेलने लगा। रास्ते में फिर हमारे साथी लड़कों का झुंड मिला, वे जोर से नाचते और गाते थे। क्या गाते थे? माई पकाई गर गर पुआ, हम खाई पुआ ना खेलब जुआ। जैसे पुआ पकाया जाता है, बड़ा सौभाग्य है जिन्होंने ऐसा जीवन जिया है, ऐसा बचपन जिया है। तो पुआ पकाया जाता है, मीठा होता है काफ़ी पुआ। अब मैं आपको सब एक्सप्लेन नहीं कर सकता, एक स्वीट डिश होती है, उसको तेल में फ्राई किया जाता है या घी में अक्सर फ्राई किया जाता है। तो जब आप किसी चीज़ को फ्राई करते तो मतलब मैं, मेरे मुंह का वैसा सामर्थ्य नहीं है, बट एक अजीब सी आवाज़ नहीं आती किसी चीज़ को जब आप फ्राई करते हो तो। या जैसे इसको ऐसे समझो, जैसे एक गिलास पानी है, या सॉरी जैसे बाल्टी है, एक बाल्टी पानी है आपके पास, उसके ऊपर ऊपर से आप एक मग से पानी डालो तो एक आवाज़ नहीं आती जब पानी डालते हो तो। वैसी कुछ आवाज़ जब कोई चीज़ छानी जाती है तो मतलब एक जब कोई चीज़ छानी जाती है घी में या तेल में तो एक आवाज़ आती है, तो वो कहते हैं माई पकाई गर गर पुआ, हम खाई पुआ ना खेलब जुआ। हम तो माँ पुआ बना रही है, हम पुआ खाएंगे जुआ नहीं खेलेंगे, यानी कि हम कोई गलत काम नहीं करेंगे। फिर क्या था, हमारा रोना धोना भूल गया, हम हट करके बाबूजी की गोद से उठ गए और सबके साथ मिलकर यही तान अलापने लगे, माई पकाई गर गर पुआ, हम खाई पुआ ना खेलब जुआ, हम खाई पुआ ना खेलब जुआ, है ना, जुआ नहीं खेलूंगा। और सब लोग एक दूसरे के साथ उसमें तब तक सब लड़के सामने वाले मकई के खेत में दौड़ पड़े। अब सब ये लोग सब लोग खेल रहे थे, ये सब बोल रहे थे माई पकाई पुआ, हम खाई पुआ ना खेलब जुआ, ये सब बोलते हुए एक सुर में सब लोग बोल रहे थे, मानो ये सबसे छोटा है, मानो यही हमारा लेखक है। फिर सब लोग जो है चले गए। कहाँ पे चले गए? एक वहाँ पे मकई का खेत था, पहले आम के बगीचे में थे, अब मकई के खेत में आ गए। अब जब मकई के खेत में आ गए तो वहाँ क्या था, चिड़ियों का झुंड था। चिड़िया अक्सर मकई के खेत में चुगती रहती है, हर खेत में उगती है। बच्चे दौड़ दौड़ कर उन चिड़ियों को पकड़ना चाहते हैं, लेकिन चिड़िया बड़ी तेज है। स्पैरो समझ लो, स्पैरोज ज़्यादातर आते थे, आजकल स्पैरोज एंडेंजर्ड कैटेगरी में है, तो उसको थोड़ा गिरैया हम कहते हैं उसको। स्पैरो आपका हो तो छोटी छोटी चिड़िया होती है बट बड़ी तेज़ उड़ती है, तो बच्चे चाहते हैं कि हम उन्हें पकड़ लिया, बचपना है, लेकिन कोई उन्हें पकड़ नहीं पाता है, उड़ जाती है सारी की सारी चिड़िया, है ना। और हम खेत में अलग अलग खड़े होकर गा रहे थे, राम जी की चिरई राम जी का खेत, खा लो चिरई भर भर पेट, राम जी की चिरई राम जी का खेत। की ये चिरई जो है, छोटा बच्चा भी जानता है कि चिरई जो है ये भगवान की है। जैसे हमें भगवान ने बनाया वैसे चिड़िया को भी भगवान ने बनाया है। राम जी की चिरई, ये चिड़िया भगवान की है क्योंकि भगवान ने बनाया। राम जी का खेत, ये खेत किसी अमुक व्यक्ति का होगा पर ये खेत तो है भगवान का। राम जी की चिरई राम जी का खेत, खा लो चिड़ैया भर भर पेट खा लो, राम जी का खेत है और तुम भी राम जी की हो, खा लो जितना खाना है खा लो, ऐसे बच्चे कहते थे, है ना। और इस तरीके से खेल खेल करते थे। गांव के कई आदमी खड़े होकर तमाशा देख रहे थे और यही कहकर हंसते थे कि चिड़िया की जान जाए लड़कों का खिलौना। यानी कि चिड़िया, अब क्या है कि बच्चे जोर से दौड़ दौड़ के वहां उसे पकड़ना चाहते हैं, चिड़िया को लगता है अरे क्यों पकड़ रहा है, चिड़िया तो जान बचा के भाग रही है। प्लस खेत में जोर जोर से चिल्ला रहे हैं वो कुछ, अब चिड़िया को क्या पता क्या चिल्ला रहे हैं, चिड़िया डर जाती होगी बेचारी, वो ज़्यादा आवाज़ के आसपास चिड़िया नहीं आती। तो गाँव के लोग यही कहते हैं कि चिड़िया की तो जान जा रही है और लड़कों के लिए तो खिलौना है, लड़के यानी कि खेल खेल रहे हैं। <coughs> अब कहानी खत्म होने वाली है। एक टीले पे जाकर हम लोग चूहे के बिल में पानी उलीचने लगे। नीचे से ऊपर पानी फेंकना था। अब क्या टीला क्या होता है, आप यहाँ दर्शन कीजिए। टीला यानी कि यही एंगल, जैसे ये टीला पहाड़ जैसा होता है। अब क्या है कि यहाँ टीले पे एक चूहे का बिल था और यहाँ नीचे अब बारिश हुई थी तो यहाँ कहीं टीले के आसपास पानी जमा था।
तो बच्चे क्या करते हैं, बच्चे भी बड़े ढीठ होते हैं। मान लो बैजू ही दोबारा आया, यहाँ से पानी उठा करके उलीचने लगा, यानी कि पानी जो है इसमें फेंकने लगा कि पानी हाथ में लेकर के, बच्चे छोटे हैं, अकल नहीं होती उतनी, तो वो जो चूहे का बिल है उस चूहे के बिल में पानी फेंकने लगे। नीचे से ऊपर पानी फेंकना था, सब लोग थक गए। तब तक गणेश जी के चूहे की रक्षा के लिए शिव जी का सांप निकल आया। रोते चिल्लाते हम लोग बेतहाशा भाग चले। बहुत सारे बच्चे थे वहाँ, एक ही बिल थोड़ी था, 8-10 चूहे के बड़े बड़े बिल थे, उसमें पानी उठा करके पानी उलीचने लगे बच्चे। अब क्या है कि अब नीचे से ऊपर पानी उलीचना था तो बच्चे थक गए जल्दी। जब थक गए तो गणेश जी के वाहन के रक्षण के लिए भगवान शिव का नाग आ गया, तो वहाँ पे सांप आ गया। और जब मतलब हो सकता है सांप का बिल हो, बच्चों को लगा कि ये तो चूहे का बिल है, जैसे सांप बाहर आया, फन उठाया, बच्चे एकदम डर गए और बच्चे सांप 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 सांप, अरे वो छोटा बच्चा डर के बड़ा तेजी से बच्चे भागने लगे कि जल्दी मैं घर जाऊं, जल्दी मैं घर जाऊं, है ना। रोते चिल्लाते हो, कोई औंधे गिरा, कोई अंटचट, सांप है। अब किसी को सांप पहली बार जिसने देखा, मैं आपको उस फील में लाना चाहता हूँ, पहली बार किसी ने सांप देखा है, वो भी इतने पास से सांप देखा है, लोगों को लगा कि यार तो सांप देखना ही इतनी खराब बात है, वो डस लिया तो लोग भागने लगे तेजी से। अब एक भाग रहा है, चार भागने लगे, चार भागने लगे तो 8 और बच्चे भागने लगे, सब तेजी से भागने लगे, कोई भागते भागते गिर गया, है ना, कोई छितरा गया, कोई बच्चा एक दूसरे में लड़ गए, ऐसे किसी को चोट लग गई, यहाँ चोट लगी। लेखक भी छोटा था, अरे अरे भागो भागो, कोई तेजी से भागा तो लेखक के कंधे से टकरा गया, लेखक गिर गए, फिर लेखक उठे, लेखक छोटा भोलानाथ, सर पे चोटी, है ना, खासा कन्हैया बन के रंग बिरंगे कपड़े, लेखक भी एक छोटा सा बच्चा, देखो जो तेज, अब छोटे बच्चे के छोटे पाँव है, तेज भाग रहा है, सब लोग भाग रहे हैं, वो डर गया है, उसने सांप देखा वो भी डर गया है, ऐसे लेखक भी भागने लगते हैं। <clears throat> गिरते पड़ते लेखक को कहीं कहीं खरोच लग जाती है, तो हल्का हल्का मतलब खून निकलेगा ये तो मैं नहीं कहूँगा, लहू लुहान मतलब हल्का हल्का होता है ना, कहीं खरोच लग जाती है तो वहाँ की स्किन रेड हो जाती है, तो उसकी स्किन कहीं कहीं से हाथ पाँव में रेड हो गई होती है, है ना। पैरों के तलवे कांटों से, अब कांटे लग गए थे, तेजी से भागते हैं। पहले गांव में, आज भी, आज तो सब पहनते हैं चप्पल, पहले नहीं पहनते थे चप्पल, बड़े भी कम पहनते थे बहुत। तो अब जब चलता है तो बड़ा संभाल के आदमी चलता है। अब क्या तेज भाग रहा है, अब धक्का मुक्की हो रही है तो कैसे भी भागेगा, तो पत्थर के ऊपर, कंकड़ के ऊपर, और ऐसे भी बच्चे के पांव बड़े कोमल होते हैं, तो उसके पांव में काफी कंकड़ और कांटे चुभ गए थे। <clears throat> बच्चा तेजी से भागा, हम एक सुर में दौड़े हुए आए, घर में घुस गए। उस समय बाबूजी बैठक के ओसारे में बैठकर हुक्का गुड़गुड़ा रहे थे। बैठक के यानी कि <clears throat> बाबूजी, क्या है मैं आपको दृश्य बताता हूँ, घर के आंगन में जहां वो खेल खेला करते थे वहीं बाबूजी बैठ करके हुक्का पी रहे थे। बच्चा आया, बाबूजी की तरफ देखा भी नहीं, बच्चा सीधा अंदर चला गया। माँ अमनिया कर रही थी, <clears throat> चावल साफ करना। <clears throat> माँ अमनिया कर रही थी, यानी कि चावल फटक रही थी, चावल साफ कर रही थी। हम उसी के आंचल में छिप गए। हमें डर से कांपता देखकर वह जोर से रो पड़ी। ये माँ है, और सब काम छोड़ बैठी। माँ आप दर्शन कीजिए, जो बच्चा है वो जीवन का अधिकतर समय तो पिताजी के साथ व्यतीत करता है। बच्चा जो है वो तो बचपन से ही पिताजी के अंग लग गया था। उसको सुबह उठा, वो पिताजी के साथ सोता है, उसे उठाते पिताजी हैं, नहलाते धुलाते पिताजी हैं, उसका त्रिपुंड भभूत पिताजी करते हैं, उसे घुमाने कंधे पे बैठा के पिताजी लेके जाते हैं, बीच में पेड़ की डालियों पर झूला उसे पिताजी झूलाते हैं। वो जब बच्चों के साथ चाहे जियोनार कर रहा हो, चाहे मिठाई की दुकान लगाए, बारात निकाले, फसल करे, पिताजी उसके खेल में आकर के उनके साथ बच्चों के साथ खेलते हैं। वो पिताजी के हाथ से ही खाना खाता है। किंतु इन सब के बाद भी वो बच्चा जो पिताजी के साथ, वो जो खुद कहता है कि हम मेरा तो माता से सिर्फ दूध पीने तक का नाता था, वही बच्चा जब संकट को देखा तो उसे मां के आंचल की याद आई। पिताजी वहीं बैठक पर बैठे हैं, मां तो घर के अंदर है, पहले पिताजी है, किंतु बच्चे ने सोचना तो छोड़िए, देखा भी नहीं पिताजी की ओर। बच्चा एक सांस में दौड़ता हुआ घर के भीतर चला गया। बस माँ चाहिए, बस माँ को खोजना है। माँ क्या कर रही है पता नहीं, माँ चावल फटक रही। बच्चा आया और माँ की पकड़ के बच्चा ऐसे ठक गया। अब माँ का हृदय तो माँ का हृदय है, माँ का हृदय। माँ ने देखा, अरे बाबू क्या हुआ क्या हुआ। अब माँ ने देख करके माँ के आंखों से आंसू आ गए कि क्या हो गया बेटा, क्या हो गया बेटा, क्या हो गया। अब सा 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 डर के मारे वो सांप बोलना चाहते हैं पर बोल नहीं पा रहे हैं। अब माँ और डर गई, माँ रोने लगी, अरे क्या हो गया क्या हो गया, अभी तो खेल रहा था, क्या हो गया। अब माँ रोने लगी कि माँ को नहीं समझ में आ रहा क्या हो गया। माँ अंग भर के बच्चे को कभी दाबती कि क्या हो गया क्या हो गया, कभी पुचकारती है ना। माँ तुरंत सब काम छोड़ के तुरंत हल्दी कूट करके घाव के ऊपर लगाने लगी। तब तक बाबूजी आए और बाबूजी ने बोला अरे क्या हो गया भोलानाथ आओ, और अपने गोद में बच्चे को लेने की कोशिश की, पर बच्चे ने माँ का आंचल नहीं छोड़ा। यहीं पे पार्ट अंत होता है। बच्चे ने माँ का आंचल नहीं छोड़ा। मैं आपको लाइंस पढ़ाना चाहता हूं जहां लेखक क्या कहते हैं। अधीर होकर हमारे भय का कारण पूछने लगी। अधीर होकर यानी कि डेस्परेट होके, कभी हमें अंग भरकर दाबती और कभी हमारे अंगों को अपने आंचल से पोंछ पोंछ करके, माँ है दवाई नहीं है तो अपने पल्लू से भी माँ, कभी चोट लगे और माँ कोई दवाई नहीं है, एंटीसेप्टिक हल्दी भी नहीं है, पर माँ सिर्फ अपने पल्लू से उस चोट को पोंछ देना तो कृपा से ठीक हो जाता है।
तो अपने आंचल से पोंछकर हमें चूम लेती। माँ बड़े संकट में पड़ गई। झटपट हल्दी पीसकर हमारे घाव पर थोपी गई। घर में कोहराम मच गया। हम केवल धीमे सुर से सा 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 सा, सांप भी पूरा नहीं कह पा रहा, बच्चा इतना डर गया है, कहते हुए मैया के आंचल में लुके। बच्चा आंख भी नहीं खोल रहा है डर के मारे, बच्चा आंख नहीं खोल रहा, बस आंख नहीं खोल रहा, बस माँ को कस के पकड़ लिया है, माँ के आंचल को पकड़ लिया है। सारा शरीर थर थर कांप रहा था, रोंगटे खड़े हो गए थे। हम आंख खोलना चाहते थे पर वे खुलती ना थी। हमारे कांपते हुए आठों होठों को मैया बार बार निहार कर रोती और बड़े लाड से हमें गले लगा लेती। इसी समय बाबूजी दौड़ आए, आकर झट हमें मैया की गोद से अपनी गोद में लेने लगे, पर हमने मैया के आंचल की प्रेम और शांति के चंदोवे की छाया ना छोड़ी। अब इसका मैं आपको कोई मतलब नहीं बता सकता कि इन अंतिम लाइनों का क्या मतलब है, आप खुद समझ जाए तो बहुत अच्छी बात है। मैं ये भी नहीं जानता कि ये वीडियो कितने लोग देख रहे हैं, पर यहाँ तक कोई अगर इस वीडियो को देख रहा है तो अच्छी बात है। बच्चे ने माँ के आंचल की प्रेम और शांति के चंदोवे की छाया ना छोड़ी। प्रेम भी है माँ के आंचल में और शांति भी है। मैं बस इतना कहूँगा कि बच्चा जब माँ की गोद में आ जाता है तो फिर उसे किसी चीज़ का भय नहीं लगता। उसे ना सच कहूँ तो, क्योंकि माँ ही उसके लिए सब कुछ है। उसके लिए उसकी माँ भगवान ही है, भगवान ही उसकी माँ, उसकी माँ ही भगवान है। तो वो काल से भी नहीं डरता अगर वो माँ की गोद में है तो। छोटे बच्चे को सिर्फ माँ चाहिए होती है। उसकी माँ थोड़ी भी इधर उधर चले जाती है ना काम करने, तो बच्चा रोने लगता है। माँ चिल्लाती है, हाँ हाँ इधर ही हूँ, आ रही हूँ, इधर ही हूँ, आ रही हूँ। अब कल्पना कीजिए जैसे कि कोई छोटा बच्चा है, वो अकेला बाथरूम में नहा रहा है। छोटा बच्चा मतलब इतना बड़ा हो गया है कि नहा सकता है, मानो 10 साल का है, छोटा छोटा ही है अभी भी। छोटा बच्चा बाथरूम में अकेले नहा रहा है, एकदम से लाइट चली जाए तो बच्चा डर जाएगा, लेकिन माँ चिल्लाएगी, अरे आ रही हूँ, आ रही हूँ, उधर ही हूँ। माँ चाहे जहाँ पे भी हो जोर से पुकारेगी और बच्चे को उस पुकार से ही शांति मिल जाती है कि माँ है। पर बड़े होने के बाद उसी माँ का जब बच्चे अपमान करते हैं, पलट कर जवाब देते हैं, कई स्टूडेंट्स का ऐसा अहम होता है, अरे मैं गलत क्यों, मैं गलत नहीं हूँ, मैं क्यों माफ़ी मांगू, अगर तुम में से कोई ऐसा है तो वो मेरा स्टूडेंट नहीं हो सकता। तो स्टूडेंट्स, ये है शिव पूजन सहाय जी का mata ka anchal.